हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब, स्वागत है आप सभी का आपके पसंदीदा channel magnet brains IIT JEE और NEET में। और मैं अभिषेक अग्रवाल आपका jee chemistry फैकल्टी लेकर आया हूं एक और धमाकेदार, एक और धमाकुलस सेशन जो होने जा रहा है normality की DPP का। तो भैया अब normality की DPP सॉल्व कर रहे हैं और वो जो सवाल जिनसे लगता है डर, क्योंकि normality की अगर मैं बात करूं तो सारे concentration terms में ये रिलेटिवली थोड़ी सी टफ है, अपने लिए तो नहीं है, लेकिन वो कई बार स्टूडेंट्स को इसलिए टफ लगती है क्योंकि इसमें ग्राम इक्विवेलेंट का कोई नया कंसेप्ट आ जाता है, और ग्राम इक्विवेलेंट का जब नया कंसेप्ट आता है तो थोड़ा सा ये लगता है कि यार इसका भी थोड़ा सा लॉजिक लगाना पड़ेगा, क्योंकि ग्राम इक्विवेलेंट सीधा सीधा नहीं निकलता ना, वो given mass upon equivalent mass, फिर इक्विवेलेंट मास को निकालो molar mass upon n factor, फिर एन फैक्टर में दिमाग लगाओ, तो थोड़ा सा चीजें कॉम्प्लिकेटेड हो जाती है। लेकिन इस DPP को सॉल्व करने के बाद काउंट ऑन मी, तुमको नहीं लगेगा क्योंकि normality कॉम्प्लेक्स है। जैसे मोलैरिटी लगता है, जैसे मोलैलिटी लगता है हलवा है बिल्कुल, वैसे ही normality भी आपको हलवा ही लगेगी। इसमें कोई डरने की बात नहीं है, कोई परेशानी की बात नहीं है। और मैं तो बल्कि ये उम्मीद करता हूं कि DPP ऑलरेडी तुमने सॉल्व की होगी, क्योंकि DPP अपन ने कहां दे दी थी, जब normality का थ्योरी पढ़ रहे थे, जब concentration terms का पार्ट फोर्थ या फिफ्थ पार्ट जो भी था ये, उस normality में हम पढ़ रहे थे, तो उसके डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक दिया था। उस लिंक पर क्लिक करते ही वो DPP क्या कर लेनी है आपको, डाउनलोड कर लेनी है और उसको खुद पहले सॉल्व करना है। फ्री डाउनलोडिंग है यार, उसमें कोई पैसा नहीं देना, कोई खर्चा नहीं करना, कोई सब्सक्रिप्शन कुछ नहीं है, ऐसा हंड्रेड परसेंट फ्री एजुकेशन है। वो DPP को खुद पहले समय देना है। और मैं तो ये चाहूंगा कि इस वीडियो की तुम्हें जरूरत ही ना पड़े, मतलब DPP के सारे क्वेश्चंस तुमसे खुद से बन जाए। बीस क्वेश्चन है DPP में, वो सारे क्वेश्चन तुमसे खुद से बन जाए। मैं तो ये चाहूंगा कि DPP के सारे क्वेश्चन तुमसे खुद से बन जाए। और अगर कोई इक्का दुक्का डाउट आए या इक्का दुक्का सवाल नहीं बने तो वो तुम यहां पर इस वीडियो को रेफर कर लो बस। और बल्कि मैं तो चाहूंगा कि वीडियो बना मैं रहा हूं, मेहनत कर रहा हूं, लेकिन मैं तो चाहता हूं ये वीडियो तुम्हें देखने की जरूरत ही ना पड़े, ठीक है, क्योंकि तुम्हें खुद से DPP आ जानी चाहिए। और ऐसा नहीं है कि भैया normality की DPP के बाद इतने ही क्वेश्चंस हम कराएंगे। तुम्हें मालूम है iit jee में इतनी सारी चीजें जो तुमको मिलने वाली है Magnet Brains के इस चैनल के थ्रू, iit jee और NEET के थ्रू, वो भी एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट। फिर चाहे तुम्हारे एमसीक्यूज हो जिसमें most important questions, previous year questions, most expected questions, ये मतलब कुल मिलाकर 500 से 550, 600 क्वेश्चंस तक एक एक चैप्टर से हम लोग लेकर जाएंगे। इतनी शिद्दत से, इतनी लगन से ये मेहनत करने वाले हैं, इतनी लगन से एक एक चैप्टर पर प्रैक्टिस करने वाले हैं।
कि 100% कमांड बन जाए उस चैप्टर पर। उसके बाद दूसरी चीज क्या करने वाले हैं हम लोग, ऑनलाइन टेस्ट सीरीज होगी आपकी जो magnet brains डॉट कॉम पर होगी, चैप्टर वाइज टेस्ट सीरीज आपको वहां पर मिलेंगी। उसके अलावा वीकली लाइव सेशंस मिलेंगे आपको, लाइव सेशंस होंगे जिसमें आप अपने डाउट पूछ सकते हो। और अभी तो डाउट पूछने का एक और बेस्ट तरीका आया है, हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया हुआ है आस्क का डाउट का, वहां पर एक फॉर्म दिया हुआ है, उस फॉर्म को क्लिक, उस फॉर्म पर डिटेल्स भरते ही, बहुत बड़ा फॉर्म नहीं है, छोटा सा फॉर्म है, उस फॉर्म पर डिटेल भरते ही डाउट का फोटो अपलोड करते ही वो डाउट हम लोगों के व्हाट्सएप पर आएगा। तुम्हें नंबर नहीं दिया जाएगा, तुम्हें नंबर देना तो मतलब अलग ही लेवल का वो हो जाएगा, लेकिन व्हाट्सएप हमारे पास आएगा तुम्हारा डाउट, जिसको हम बैकएंड पर पूरा कंपाइल करेंगे और लाइव डाउट सेशंस में बकायदा स्लाइड पर तुम्हारा नाम लिखकर वो डाउट कैटर करेंगे, तुम्हारे नाम के साथ भैया तुम्हारा डाउट सॉल्व किया जाएगा। तो इस, ये सारी चीजें आपको मिलने वाली हैं Magnet Brains के चैनल पर। उसके बाद नोटिफिकेशन कोई आया तो उसका वीडियो, मोटिवेशनल वीडियो, बीच में कैसे अपनी तैयारी को बूस्ट अप करना है, ये सारे वीडियोस आपको मिलने वाले हैं Magnet Brains iit jee और NEET के चैनल पे। तो बिल्कुल चैनल सब्सक्राइब करें और चैनल का लिंक स्प्रेड करें, ठीक है। अब बात करते हैं normality के कुछ सवालों की, लेकिन normality के सवालों को जानने से पहले normality के बेसिक फॉर्मूले पर बात कर लेते हैं जो हमने उस थ्योरी वीडियो में पढ़ा था। ये सिर्फ एक क्विक ग्लांस है इस बात के लिए कि अगर किसी ने वो वीडियो नहीं देखा है, कंसेप्ट वीडियो, वो सीधे क्वेश्चन सॉल्व करना चाहते हैं तो वो ये normality के पार्ट को समझ ले। तो अभी तक अपन ने क्या देखा है भाई, normality. normality को सबसे पहले कैपिटल एन से डिनोट करते हैं। normality जो होती है वो कैपिटल एन से डिनोट करते हैं और होती क्या है, it is equal to number of gram equivalents of solute. कितने ग्राम इक्विवेलेंट्स है सल्यूट के, number of gram equivalents of solute dissolved per litre of the solution. मतलब एक लीटर Solution में कितने ग्राम इक्विवेलेंट्स है सल्यूट के। So it will be divided by volume of solution, और वो भी किसमें, लीटर में होना चाहिए। अगर एमएल होगा तो लीटर में कन्वर्ट कर लेंगे, डिवाइड बाय थाउजेंड, जो न्यूमरेटर में जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा। But it is always number of gram equivalents of solute dissolved per litre of the solution. मतलब Solution एक लीटर है, उसमें कितने ग्राम इक्विवेलेंट सल्यूट के डिसॉल्व्ड है, वो बात normality होती है। वो चीज का पता लगाना normality होती है। So that is called as normality. Normality से कहते हैं। अब ग्राम इक्विवेलेंट कैसे निकालोगे? क्वेश्चन में ग्राम इक्विवेलेंट तो डायरेक्ट नहीं दिया जाएगा, तो अपन ने थ्योरी में पढ़ा था ग्राम इक्विवेलेंट का अपना एक फॉर्मूला होता है। ग्राम इक्विवेलेंट का अपना एक फॉर्मूला होता है, क्या? Given mass upon equivalent mass, given mass upon equivalent mass. जो भी सब्सटेंस का मास दिया हुआ है सॉल्यूट का वो रख दो गिवन मास, और अपॉन उसका इक्विवेलेंट मास रख दो, दोनों का रेशियो जो होगा that will be gram equivalents, वो ग्राम इक्विवेलेंट्स बन जाएगा। अब इक्विवेलेंट मास कैसे निकालेंगे, लेकिन वो या तो क्वेश्चन में डायरेक्ट दिया जाए या फिर हमें दिमाग से निकालना पड़ेगा। तो दिमाग से निकालने के लिए आपको फॉर्मूला लगाना पड़ेगा जो होगा molar mass upon N factor का, जो होगा molar mass upon N factor. N factor बोले तो वैलेंसी फैक्टर, तो it will be equal to molar mass upon N factor. ये क्या हो जाएगा हमारा इक्विवेलेंट मास हो जाएगा। तो मोलार मास जो भी सॉल्यूट होगा भाई उसका तुम्हें पता ही होगा, या वो बेसिकली आप निकाल लोगे एटम के मास के सम करके टोटल मॉलिक्यूलर मास आएगा, ग्राम में लिख दोगे तो मोलार मास हो जाएगा, divided by N factor. N factor को हम वैलेंसी फैक्टर भी कहते हैं, जो हर सब्सटेंस के लिए अलग होता है। जैसे किसी एसिड के लिए उसकी बेसिसिटी, कितने H plus ions वो एसिड निकाल सकता है या रिप्लेस कर सकता है, बोले तो बेसिसिटी, वो उसका एन फैक्टर होगा। जैसे HCl के लिए वन, H2SO4 के लिए टू, H3PO4 के लिए थ्री, तो वो एन फैक्टर की वैल्यूज हो गई। किसी बेस के लिए उसकी एसिडिटी, बोले तो कोई बेस कितने OH माइनस आयंस अपने अंदर से रिप्लेस कर सकता है, जितने OH माइनस आयंस रिप्लेस करेगा वो उसकी एसिडिटी बताएगा उस बेस की। तो बेस अगर NaOH है तो एक OH माइनस आयन रिप्लेस कर सकता है तो N factor one, MgOH whole twice, OH दो है N factor two, AlOH whole thrice aluminium hydroxide तो N फैक्टर थ्री, इस हिसाब से एन फैक्टर आएगा। And then we have a salt. Salt में क्या होगा, केटायन के ऊपर जो भी चार्ज होगा that will become its N factor. जैसे NaCl में Na पर प्लस वन है, केटायन प्लस वन चार्ज रखता है तो मतलब N factor one. MgCl2 में Mg पर प्लस टू का चार्ज है, N factor two, AlCl3 पर प्लस थ्री का चार्ज है, N factor तीन। तो भैया किसी का भी जो एन फैक्टर होगा सॉल्ट का, वो उसके ऊपर केटायन का चार्ज होगा, तो एन फैक्टर सबके लिए अलग अलग होता है। इनफैक्ट ऑक्सीडाइजिंग और रिड्यूसिंग एजेंट की अगर हम बात करें तो ऑक्सीडाइजिंग और रिड्यूसिंग एजेंट के लिए एन फैक्टर, उसके अंदर इलेक्ट्रॉन कितने लूज हो रहे हैं या गेन हो रहे हैं वो इसका एन फैक्टर बन जाएगा। तो जो भी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है जो खुद रिड्यूस होगा वो कितने इलेक्ट्रॉन गेन कर रहा है वो उसका एन फैक्टर, और रिड्यूसिंग एजेंट कितने इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है वो उसका एन फैक्टर, तो वो एन फैक्टर उनका हो जाएगा। तो सबका एन फैक्टर होता है।
बस वो एन फैक्टर से डिवाइड करना है मोलार मास को, डिवाइड करने के बाद जो आएगा वो इक्विवेलेंट मास, इक्विवेलेंट मास से डिवाइड करना है गिवन मास को, जो क्वेश्चन में गिवन होगा उससे आएंगे ग्राम इक्विवेलेंट्स, ग्राम इक्विवेलेंट्स को डिसॉल्व करना, डिवाइड करना है वॉल्यूम ऑफ Solution से, क्योंकि उतने ग्राम इक्विवेलेंट डिसॉल्व रहेंगे, तो फिर आ जाएगी आपकी normality. अब इन सारे फॉर्मूले को यूज करके अगर आप normality का डायरेक्ट फॉर्मूला भी बनाना चाहते हो तो वो भी बन जाएगा। सारे फॉर्मूले अगर रख दोगे तो normality will be equal to, normality will be equal to given mass of the substance, जितना गिवन मास है सॉल्यूट का वो, upon molar mass into one upon volume of solution, जो लीटर में होना जरूरी है, अगर मिलीलीटर में होगा तो आप ऊपर फिर थाउजेंड कर देना क्योंकि वो मिलीलीटर में ही जाएगा, इनटू एन फैक्टर, बोले तो वैलेंसी फैक्टर। ये आप लिख सकते हो normality का पूरा फॉर्मूला, ये भी सर्वे सर्वा फॉर्मूला है। अब इसमें एक चीज देखोगे, इतनी चीज आपको मोलारिटी नजर आएगी। कैसे? Given mass upon molar mass, moles हो गए, moles upon volume of solution litre, मतलब एक लीटर में कितने मोल्स डिसॉल्व्ड है, that is molarity. तो ये मोलारिटी हो गई, बस बाहर रह गया एन फैक्टर। तो इसका मतलब normality का एक और फॉर्मूला लपक लेंगे यहां से, normality का एक और फॉर्मूला लपक लेंगे यहां से। क्या हो जाएगा normality का एक और formula, it will be equal to molarity into N factor. तो मोलारिटी का सीधा मल्टीप्लीकेशन किसके साथ, उसके एन फैक्टर के साथ। तो यहां पर आपको उस सब्सटेंस की normality आ जाएगी। तो ये तब है जब आपको normality और मोलारिटी किसी क्वेश्चन में दोनों निकालनी हो। तो आप ऐसा मत करना कि मोलारिटी अलग से निकाली पूरे फॉर्मूले से और फिर normality अलग से निकाली पूरे फॉर्मूले से। आपको जो एक आसान लगता है आप वो एक निकाल लो पहले, जैसे बट ऑब्वियस आपको मोलारिटी निकालना बड़ा आसान लगता होगा क्योंकि normality में तो बहुत मेहनत लगती है, तो मोलारिटी आप निकाल लो। आपको सॉल्यूट अगर पता है कि कौन सा सॉल्यूट है भाई वहां पर, तो मोलारिटी को मल्टीप्लाई कर देना उस सॉल्यूट के एन फैक्टर से, उसके वैलेंसी फैक्टर से, दोनों को जब मल्टीप्लाई करोगे तो normality आ जाएगी। This is relation between normality and molarity, that normality is equal to molarity into N factor. तो मोलारिटी निकाल के एन फैक्टर का मल्टीप्लाई करेंगे, आंसर आ जाएगा। ये सारे फॉर्मूलेज ऑलरेडी हम लोगों ने अपने कंसेप्ट वीडियो में लपेटे हुए हैं भाई, पूरे कंसेप्ट वीडियोस में फॉर्मूले हमने लपेटे हुए हैं, ठीक है। तो बाद में अब हम इनको अप्लाई करेंगे, अब अब इनको अप्लाई करेंगे, बाद में बोले तो जस्ट इसके बाद ही इसको अप्लाई करेंगे और देखेंगे कि कहां कहां किस तरीके से फॉर्मूले अप्लाई हो सकते हैं, ठीक है। एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर हम लोग क्वेश्चन पे आते हैं, स्क्रीनशॉट लेंगे। ओके, तो क्लियर हो गया वाला पार्ट। अब देखेंगे आगे, पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। First question, okay first question ये रहा आपके सामने, jee मेंस 2020 का सवाल है, देख लो। जे डबल ई मेंस में 2020 में सवाल पूछा गया है। क्या बोल रहे हैं, क्वेश्चन पहले पढ़ेंगे। द वॉल्यूम इन एमएल, अपन को वॉल्यूम निकालना है एमएल में, of 0.1 normality NaOH required to neutralize 10 ml of point normal phosphoric acid. This is phosphoric acid is, हमको फॉस्फोरिक एसिड को न्यूट्रलाइज करना है and the volume of 0.1 normal NaOH पता करना है कितना लगेगा to require, which is required to neutralize phosphoric acid with this much volume and this much normality. ठीक है, अब मेरे को बताओ NaOH और फॉस्फोरिक एसिड को न्यूट्रलाइज अगर करना है तो एक बात तो कंफर्म है, इन दोनों के न्यूट्रलाइजेशन में दोनों के ग्राम इक्विवेलेंट्स तो सेम होंगे, मतलब gram equivalents of NaOH will be equal to gram equivalents of H3PO4, H3PO4. So gram equivalent sodium hydroxide के ग्राम इक्विवेलेंट्स H3PO4 के इक्वल होंगे, बिल्कुल इक्वल होंगे ग्राम इक्विवेलेंट्स के सेंस में। तो ग्राम इक्विवेलेंट्स इसके कैसे निकलेंगे? इसकी normality N1 मान लो अगर, इसका वॉल्यूम V1 मान लो अगर, तो दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो ग्राम इक्विवेलेंट्स आएंगे। क्यों आएंगे? क्योंकि भैया normality जो होती है वो ग्राम इक्विवेलेंट्स अपॉन वॉल्यूम होती है, वो ग्राम इक्विवेलेंट्स अपॉन वॉल्यूम होती है, वो भी वॉल्यूम में लीटर में होती है। तो अगर तुम इस वॉल्यूम को यहां पर उचका दो तो normality into volume gram equivalents हो जाएंगे, ग्राम इक्विवेलेंट्स हो जाएंगे। So that will become gram equivalents. तो N1 into V1, इसके N2 into V2 के इक्वल होगा, इसकी normality N2 मान ली थोड़ी देर के लिए, और वॉल्यूम इसका V2 मान लिया तो N2 into V2 होगा। सो दिस इंप्लाइज, बोलेंगे V1 वॉल्यूम ml में निकालना है, अच्छा मतलब ml में निकाल तो मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स हो जाएंगे, फिर चलेगा। अगर इसके ग्राम इक्विवेलेंट्स इसके ग्राम इक्विवेलेंट्स के इक्वल है, मतलब इसके मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स इसके भी मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स के, तो वो ml में रख दो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो इट विल बी 0.1 और वॉल्यूम इसका नहीं पता तो से V1 ही रखो, will be equal to what 10 ml, तो इट विल बी 10 इंटू इसके कितने रखो 0.1। संपट पड़ी क्या बात, 10 इंटू 0.1। तो भैया यहां से V1 वॉल्यूम निकल जाएगा, V1 will be equal to 10 into 0.1 upon 0.1, ये दोनों cancel, so answer will come out to be 10 ml। तो ये आंसर आएगा आपका कितना, 10 ml। तो 10 ml आंसर आ गया आपका। तो भैया ये आंसर बिल्कुल सेम है, ठीक है। ये normality, क्योंकि ग्राम इक्विवेलेंट सेम होंगे ना यार, और मैंने तुमको कहा normality तुम मोलारिटी से मोलालिटी से कंपेयर करते हो तो तुम्हें कॉम्प्लेक्स लगती है, मैं तो कहता हूं उल्टा होना चाहिए, मोलारिटी मोलालिटी कॉम्प्लेक्स होनी चाहिए, normality तो आसान। भैया normality चलती है ग्राम इक्विवेलेंट्स पे, और ग्राम इक्विवेलेंट्स तो सबसे आसान कंसेप्ट है, क्योंकि कोई भी रिएक्शन किसी से करवानी है, हमें यह नहीं पता कि इसके कितने मोल्स इसके कितने मोल से रिएक्ट करेंगे, हमें यह नहीं पता कि उसके कितना मास कितने मास से रिएक्ट करेगा, लेकिन एक बात कंफर्म है कि दोनों के ग्राम इक्विवेलेंट्स जो रिएक्ट करेंगे वो सेम करेंगे। मोल हो सकता है सेम ना करें, मास हो सकता है सेम ना करें, ग्राम इक्विवेलेंट सेम करेंगे। और जब ग्राम इक्विवेलेंट सेम करेंगे तो रख दो ग्राम इक्विवेलेंट बराबर। तो ये बड़ा की पॉइंट था कि दोनों के ग्राम इक्विवेलेंट सेम होते हैं, ये की पॉइंट था इसमें भाई, ये बढ़िया शानदार की पॉइंट था। सम, संपट पड़ी क्या बात, ये है मेन की पॉइंट आपका, इसको अपन को लेकर चलना है, ठीक है। तो इसी पर बेस्ड ये सारी चीजें हो रही हैं NaOH और H3PO4 को लेकर। पहला क्वेश्चन लपक लिया, स्क्रीनशॉट लपकेंगे, उसके बाद सेकंड पे चलेंगे। चले भाई सेकंड क्वेश्चन पे चलें। This was the first question, second question पे लपकते हैं। सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है देखेंगे भाई, calculate the volume of water to be added. अच्छा जितना ऐड हो रहा है, मतलब वो V2 नहीं पूछ रहे, V2 नहीं, कई लोग पता है क्या गलती कर देते हैं, वो V2 निकालना लग जाते हैं, वो N1 V1 equal to N2 V2 equation दी ना, उनने volume of water to be added पूछा है, मतलब कितना एक्स्ट्रा ऐड किया है। V2 तो फाइनल वॉल्यूम है, तो V2 में से V1 को माइनस करना पड़ेगा इनिशियल वॉल्यूम जो पहले से था, ताकि आपका चेंज इन वॉल्यूम आ सके। और चेंज इन वॉल्यूम मतलब उतना वॉल्यूम आपने ऐड किया होगा। क्या करने के लिए पढ़, पढ़ लेते हैं पहले। 100 ml ऑफ 5 नॉर्मल सॉल्यूशन को 0.01 नॉर्मल बनाने के लिए, बढ़िया बात है, मतलब normality इक्वेशन फॉर डाइल्यूशन लगेगी इसमें तो।
कोई दो राय नहीं है इसमें। तो क्या लगाएंगे? normality इक्वेशन फॉर डाइल्यूशन वाली, फॉर डाइल्यूशन वाली जो कहती है कितना भी डाइल्यूट कर लो आप किसी Solution को, उसमें सॉल्यूट के ग्राम इक्विवेलेंट्स तो वही रहेंगे जो पहले से थे, क्योंकि ग्राम इक्विवेलेंट्स तो सॉल्यूट के है ना, और सॉल्यूट के ग्राम इक्विवेलेंट्स तब बदलेंगे जब सॉल्यूट की कुछ मात्रा चेंज करोगे। लेकिन डाइल्यूशन कर रहे हो ना आप, तो वॉल्यूम ऑफ वाटर ऐड कर रहे हो, वाटर सॉल्वेंट है, तो gram equivalents of solute will remain the same. So as per normality equation for dilution, gram equivalents of solute will remain the same. Gram equivalents of solute will remain the same before and after dilution, will remain the same before and after dilution. So this implies N1 V1 will be N2 V2, क्योंकि normality into volume करते हो, अभी पिछले क्वेश्चन में देखा था ग्राम इक्विवेलेंट्स निकलते हैं, तो पहले के ग्राम इक्विवेलेंट्स और बाद के ग्राम इक्विवेलेंट्स डाइल्यूशन में सेम होंगे। जैसे वहां NaOH और H3PO4 के ग्राम इक्विवेलेंट सेम थे, यहां एक ही Solution है, एक ही Solution है जिसके पहले डाइल्यूशन से पहले और डाइल्यूशन के बाद दोनों ग्राम इक्विवेलेंट्स सेम होंगे। तो N1 V1 will be equal to N2 V2 will be equal to N2 V2। ठीक है, तो अब यहां पर लपकेंगे भाई, कितना आ गया normality, 100 ml और 5 नॉर्मल Solution। ठीक है, तो this will become 5 normal into 100। अच्छा ml ले रहे हो तो it is milligram equivalents, gram equivalent solute के सेम रहेंगे या कह लो मिलीग्राम इक्विवेलेंट सेम रहेंगे क्योंकि वॉल्यूम आपने ml में लिया है। Will be equal to normality second वाली कितनी है 0.01 और फाइनल वॉल्यूम हमें नहीं मालूम तो that will be V2, final volume अभी नहीं मालूम तो V2। So this implies V2 will be equal to 5 into 100 upon 0.01. So this will become 500 upon 0.01, 0 यहां से हटाया तो दो जीरो और बढ़ गए, so it will become 50,000 ml, 50,000 ml V2, ये फाइनल वॉल्यूम है। अब हमें निकालना है volume to be added, Volume which is added, so now यहां पर आएंगे इसके बाद volume which is added, which is added will be equal to final volume minus initial volume. Final volume V2 है, initial V1 है, equal to, equal to, ध्यान से देखेंगे, फाइनल है हमारा V2 और इनिशियल है V1, तो V2 कितना था 50,000 माइनस 100, तो एक्चुअली आपने वॉल्यूम कितना ऐड किया 49,900 ml, 49,900 ml ऐड किया, क्योंकि 100 ml आपके पास पहले से था इसका 5 नॉर्मल का, अब उसको 0.01 नॉर्मल बनाना है, बहुत कम normality करनी है, तो वॉल्यूम आपने बहुत बढ़ाना पड़ेगा, तो फाइनल वॉल्यूम 50,000 तक पहुंचाना पड़ेगा, तो फिर पानी कितना ऐड करना पड़ेगा, 100 पहले से ऐड है, 50,000 तक पहुंचाने के लिए 49,900 ml और ऐड करना पड़ेगा। So this will be the final volume और यही हमारा आंसर होगा, this will be our answer. तो ये हमारा आंसर हो गया, 49,900 ml will be the final answer. Clear हो गया? तो सेकंड क्वेश्चन का ये आंसर हो गया, कितना वॉल्यूम वाटर का ऐड होगा। So the correct answer is 49,900 ml is the correct volume which must be added more so that the final volume can become 50,000, because at 50,000 the solution will show a normality of 0.01 normal. ठीक है, तो this is the answer. Screenshot लेंगे, आगे फिर चर्चा करेंगे। Okay, let's move to another question. दो क्वेश्चन हो गए भाई अपने यहां पर DPP के। तीसरे क्वेश्चन पर चलते, तीसरा क्वेश्चन देखेंगे, तीसरा क्वेश्चन देखेंगे। What will be the normality, what will be the normality of a solution obtained by mixing 0.45 normal and 0.6 normal NaOH in the ratio 2:1 by volume, in the ratio 2:1 by volume. देखो, एक Solution है आपके पास जिसमें NaOH भरा हुआ है, जिसमें NaOH भरा हुआ है, इसमें NaOH भरा हुआ है, ठीक है, और इसकी normality आपको जो दे रखी है वो दे रखी है 0.4 Five normal, zero point four five normal, normality दे रखी ना पहला वाला। अब इसका जो वॉल्यूम दे रखा है वो दूसरे वाले से पहले ही दुगना दे रखा है, टू इज टू वन का रेशियो है। तो हम एक काम करते हैं, हम इसका वॉल्यूम ले चलते हैं पहले से टू वी, टू वी, और फिर दूसरे वाले का वॉल्यूम होगा सिर्फ वी, क्योंकि इसको दुगना होना है, तो ये टू वी दूसरे वाले का वी। दूसरा वाला भी बना ही लेते हैं लगे हाथ, दूसरा वाला भी बना ही लेते हैं। ये रहा एक और कंटेनर, इसमें अपना कौन है, फिर से NaOH ही है, लेकिन इस बार इसकी normality अलग है। फिर से NaOH ही है, लेकिन इसकी normality अलग है। इसकी normality है 0.60 नॉर्मल, 0.60 नॉर्मल, 60 नॉर्मल। और इस बार जो इसका रेशियो है, इसका जो वॉल्यूम है ये V है, क्योंकि रेशियो टू वी टू वी का टू इज टू वन आ जाएगा, तो इसका ट्वाइस है, इसका सिर्फ V है, वन से, ठीक है। अब क्या करा इनने, दोनों को ऐड कर दिया एक कॉमन कंटेनर में। तो ये रहा भाई कॉमन कंटेनर, तो इसमें क्या क्या आ गया, पुराना वाला NaOH 0.45 normality वाला, और कौन आ गया, नया वाला NaOH 0.60 normality वाला। तो इसमें टोटल ग्राम इक्विवेलेंट्स तो आ गए होंगे ना, इसके भी ग्राम इक्विवेलेंट्स और NaOH के, और इसके भी ग्राम इक्विवेलेंट्स, और दोनों सेम है NaOH के, तो भैया दोनों NaOH के ग्राम इक्विवेलेंट्स तो ऐड हुए होंगे ना इसमें। तो इससे नेट रिजल्टेंट normality कितनी आएगी, NR रिजल्टेंट normality कितनी आएगी, total gram equivalents, total gram equivalents upon total volume of solution, यही आएगा। तो NR will be equal to total gram equivalents कैसे होंगे, इसकी normality इंटू इसका वॉल्यूम, तो it will be 0.45 into two V plus इसकी normality इंटू इसका वॉल्यूम, तो plus 0.60 into V upon total volume two V plus V. इसका टोटल वॉल्यूम कितना आएगा, इसमें total volume two V plus V total volume आएगा इसका। क्लियर हो गया? तो टू वी प्लस वी, इसको सॉल्व कर लेते हैं।
इसको सॉल्व कर लेते तो कितना आ गया ये 0.45 into two V, point nine zero V plus point six zero V upon V plus two V, three V. तो ये हो जाएगा one point five zero V upon three V. V से V cancel, 1.50 by 3, 0.5 normality. So this will become your net resultant normality. तो resultant normality कितनी आ गई इसका? NR is equal to 0.5 gram equivalents per liter. तो इसके ग्राम इक्विवेलेंट्स पर लीटर आ गए। ये हमारा फाइनल आंसर होगा। तो ऑप्शन अभी चेक कर लेते हैं, 0.5 है क्या किसी ऑप्शन में? As per the options, yes, B option is absolutely correct, क्योंकि 0.5 normality हमारा फाइनल आंसर आएगा। सो, इस तरीके से 0.5 normality आंसर आएगा और यही हमारा फाइनल कंक्लूडिंग आंसर होगा, 0.5 normality. क्लियर हो गया क्वेश्चन नंबर थर्ड? एकदम स्क्रीनशॉट लेंगे। This was question number third. अब इसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ की ओर, लेकिन पहले थर्ड क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट लेंगे। 0.5 नॉर्मल बी ऑप्शन इसका सही है। उम्मीद करता हूं तुमने पहले ही निकाल लिया होगा, बट अगर कोई कंफ्यूजन है कि दोनों ऐड होंगे तो क्या होगा, तो हालांकि हमने इसकी थ्योरी पढ़ी है जब दोनों ऐड होते हैं तो क्या होता है, लेकिन फिर भी फिर भी यहां से ये चीज उम्मीद करता हूं समझ में आ गया होगा। दोबारा जब हमने पढ़ा कि जब इसको ऐड करेंगे तो इसमें टोटल नॉर्मल ग्राम इक्विवेलेंट जो होंगे वो इसके भी आएंगे और इसके भी आएंगे, और total volume two V plus V करके थ्री वी आ जाएगा, टोटल वॉल्यूम थ्री वी आएगा। क्लियर हो गया? स्क्रीनशॉट ले लें, आगे अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। थर्ड क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट लेंगे। Let's move to another question. Fourth question पे चलते हैं। फोर्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है देखेंगे। यहां पर अलग अलग टाइप के Solution से जो मिक्स किए गए। फोर्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है, 10 ml of 1N HCl, 20 ml of N by 2 H2SO4 and 30 ml of N by 3 HNO2. इन सबको क्या किया गया है? They are all mixed together. They are all mixed together. 10 ml normal HCl, 20 ml N by 2 H2SO4 and 30 ml N by 3 HNO2 are mixed together and volume made to 1 liter. और जो फाइनल वॉल्यूम है उसको 1 लीटर तक आप लेकर गए हो, ठीक है, तो 1 लीटर तक लेकर गए।
The normality of H plus ions in the resulting solution is, आपको H plus ions की normality पता करनी है रिजल्टिंग सॉल्यूशंस में, ठीक है। एक काम कर लेते हैं, normality of H plus ions क्या होगी, normality of H plus ions क्या होगी, gram equivalents of H plus ions, कितने ग्राम इक्विवेलेंट्स हैं H plus के, अपॉन टोटल वॉल्यूम जो लीटर में निकालना है। मिलीलीटर हुआ तो थाउजेंड से डिवाइड करेंगे, न्यूमरेटर में थाउजेंड से वो मल्टीप्लाई हो जाएगा और अपने आप वो लीटर में ले लेगा। तो normality निकाल लेते हैं। ग्राम इक्विवेलेंट्स कैसे निकलेंगे, देखो इसको आपस में मल्टीप्लाई करोगे, इसको वॉल्यूम को normality से मल्टीप्लाई करोगे तो you will always get gram equivalents, because normality is what, gram equivalents upon volume. Normality is what, gram equivalents upon volume litre में। So this implies normality into volume litre में will be equal to gram equivalents, will be equal to gram equivalents, normality into volume. तो जब भी आप normality into वॉल्यूम करोगे आपको ग्राम इक्विवेलेंट्स मिलेंगे। अब कुछ मत करो, ये normality इससे मल्टीप्लाई कर दो तो ये इस वाले ग्राम इक्विवेलेंट मिलेंगे। फिर इसकी normality इसके वॉल्यूम से मल्टीप्लाई कर दो तो इसके मिल जाएंगे। इन दोनों को ऐड करना पड़ेगा, टोटल निकालने के लिए इनको ऐड करना पड़ेगा। फिर इसकी वॉल्यूम इसकी normality से ऐड करोगे तो तीसरे ग्राम इक्विवेलेंट मिलेंगे, इसको भी ऐड करना होगा। सबके ग्राम इक्विवेलेंट्स ऐड होंगे। तो normality will be equal to 10 ml into N plus 20 ml into N by 2 plus 30 ml into N by 3 divided by 1000, because 1 liter means 1000 ml, 1000 ml. तो अब ये क्या करोगे, ये 1000 को यहां ले जा सकते हो। So this will become n into 1000 equal to 10 normal, ये 10 नॉर्मल हो गया, 10n plus 20 into n by 2, तो ये भी 10n, 10 नॉर्मल।
प्लस ये आपका कितना आ गया, thirty into N by three, ये भी टेन नॉर्मल आ गया, ठीक है। और ये normality टोटल H प्लस की, ये H प्लस की normality आ रही है आपकी यहां पर, ये H प्लस की, ठीक है। तो ये ten N plus ten N plus ten N will be equal to thirty N. और इसमें अपन क्या करेंगे, normality ऑफ H प्लस निकालना है, तो ये थाउजेंड वापस वहीं रखा रहने दो, तो थर्टी बाय थाउजेंड हो जाएगा। सो, मैं यहां से थाउजेंड को हटा देता हूं, ठीक है। तो यहां पर भी डिवाइड में क्या आएगा, thousand, and this will be normality of H plus, so it will be equal to thirty normal by thousand. एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, क्या बन गया, थ्री एन बाय हंड्रेड। तो रिजल्टेंट normality जो H प्लस आयंस की मिलेगी वो कितनी मिलेगी, थ्री एन बाय हंड्रेड, और यही हमारा आंसर होगा, यही हमारा आंसर होगा। कितना, थ्री एन बाय हंड्रेड। ऑप्शन में देख लेते हैं, बिल्कुल सही, ऑप्शन ए सही है हमारा, थ्री एन बाय हंड्रेड, यही हमारा आंसर आ रहा है। क्योंकि तो वही कंसेप्ट लगाया अपन ने, टोटल ग्राम इक्विवेलेंट्स जो रहेंगे वो आप निकाल लोगे और टोटल ग्राम इक्विवेलेंट्स के हिसाब से आप फाइनल normality निकाल लोगे जो H प्लस आयंस की आएगी, क्योंकि इन सबसे H प्लस आयंस की normality आएगी, तो टोटल आपको ग्राम इक्विवेलेंट्स निकालने हैं अपॉन वॉल्यूम ऑफ Solution. तो वॉल्यूम ऑफ Solution आपको ये करना है, और इसको एमएल में ही निकाला because all these are in ML, ठीक है। तो आप एक्चुअली एमएल में जो निकाल रहे हो वो ग्राम इक्विवेलेंट्स नहीं निकाल रहे हो, वो मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स निकाल रहे हो। और इसको 1000 एमएल ही रखा, 1000 से आपने मल्टीप्लाई ऊपर क्यों नहीं करा, कर देते तो फिर ये लीटर हो जाता, लेकिन फिर आप ऊपर निकाल रहे हो मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स और नीचे निकाल रहे हो लीटर, तो वो आपको normality नहीं देगा। normality के लिए या तो ग्राम इक्विवेलेंट्स लीटर में पता करो एक लीटर में कितने, या फिर मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स पता करो कि एक मिलीलीटर में कितने। तो ये ग्राम इक्विवेलेंट्स नहीं है, यहां पर मैं चेंज कर देता हूं, दिस इज मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स। और हमें कैसे पता कि मिलीग्राम है, क्योंकि भाई वॉल्यूम सबका एमएल में दिया था और एमएल वाला वॉल्यूम ही आपने मल्टीप्लाई किया है, एमएल वाला वॉल्यूम ही मल्टीप्लाई करा है। या तो फिर ये करो कि इन सबको लीटर में कन्वर्ट करके मल्टीप्लाई करो, ये 10 ml, 20 ml, 30 ml दिया हुआ है, इसको या तो लीटर में कन्वर्ट करके मल्टीप्लाई करो, तब फिर नीचे 1 लीटर ही आएगा, ठीक है। लेकिन अगर तुम नीचे 1000 ml कर रहे हो तो तुम डिवाइड बाय 1000 ml मतलब पर ml पता करना चाहते हो, और पर ml तुम फिर ग्राम इक्विवेलेंट्स नहीं पता करोगे, मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स पता करोगे। तो ये मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स ही है, ये जो 10n निकला, 10n निकला, 10n, ये मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स ही है।
So these will be milligram equivalents present per ml of the solution. That will become normality. तो एक normality होती है ग्राम इक्विवेलेंट्स प्रेजेंट पर लीटर, एक होती है milligram equivalents present per millilitre. दोनों आपके normality देगा। ये हो गया हमारा कौन सा question, fourth question. Answer match हो गया three N by hundred, three N by hundred हमारा आंसर है। एक बार स्क्रीनशॉट ले लें, इसके बाद हम लोग अगला क्वेश्चन चलते हैं फिफ्थ क्वेश्चन पर, बट इसका एक बार स्क्रीनशॉट ले लेंगे फोर्थ क्वेश्चन का। समझ में आया फोर्थ क्वेश्चन? ठीक है, अब देखते हैं अपन फिफ्थ क्वेश्चन को। यहां पर फिफ्थ क्वेश्चन को और देखते हैं भाई। normality का पांचवा क्वेश्चन आपकी डीपीपी का क्या कहता है, क्वेश्चन पढ़ेंगे पहले, क्वेश्चन में समझेंगे क्या कह रहा है। 0.45 gram of an acid of molecular weight 90। अच्छा, कोई एसिड है, उसका वेट दिया हुआ है, तो मास ऑफ एसिड दिया हुआ है, एसिड बताया नहीं कौन सा है, बट मास ऑफ एसिड दिया हुआ है कितना, 0.45 ग्राम, और उसका मॉलिक्यूलर वेट दिया हुआ है, मतलब अपन ये कह सकते हैं उसका मोलर मास अपने पास है, क्योंकि मॉलिक्यूलर वेट को ग्राम में लिख लेंगे तो मोलर मास आ जाएगा, तो वो मोलर मास दिया हुआ है कितना, 90। तो एक बात तो क्लियर है, 0.45 अपॉन 90 करेंगे तो मुझे मोल्स मिल जाएंगे, ठीक है। Was neutralized by 20 ml of 0.54 normal caustic potash. इस एसिड को न्यूट्रलाइज किसने किया? वो बोल रहे हैं इस एसिड को न्यूट्रलाइज किया गया है with a base KOH, base से न्यूट्रलाइज किया गया है KOH, जिसकी normality 0.54 है, जिसकी normality 0.54 है, और जो वॉल्यूम है वो है 20 ml, जो वॉल्यूम है वो है 20 ml। तो एक बात तो कंफर्म है क्या कि अगर KOH इस एसिड को न्यूट्रलाइज कर पा रहा है तो इन दोनों के ग्राम इक्विवेलेंट्स आपस में सेम होंगे। ये बात कंफर्म है बिल्कुल कि अगर KOH इसको मल्टीप्लाई कर पा रहा है, मतलब इसको न्यूट्रलाइज कर पा रहा है, किसको, एसिड को, तो एसिड के ग्राम इक्विवेलेंट्स और KOH के ग्राम इक्विवेलेंट्स इक्वल होंगे। और बल्कि हम ये भी कह सकते हैं कि अगर ग्राम इक्विवेलेंट्स इक्वल होंगे तो मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स भी इक्वल होंगे। मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स क्यों? क्योंकि भैया ये एमएल में दे रखा है ना, तो एमएल में तो मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स निकलते हैं। कितने मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स प्रेजेंट है पर एमएल, वो normality होती है। तो अपन क्या बोल सकते हैं कि दोनों के जो मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स है that will be same. It means milligram equivalent equivalents of acid, बल्कि ये तो बेस है यहां पर, of base will be equal to milligram equivalents of acid. दोनों के मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स इक्वल होंगे। अब मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स इसके कैसे निकलेंगे? normality इंटू वॉल्यूम करके, normality इंटू वॉल्यूम करके। तो अपन निकाल लेते हैं इसका normality इंटू वॉल्यूम करके, और वॉल्यूम एमएल में ही लेना है, एमएल में ही है तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो normality into volume in ML किसका? केओएच का, ये पूरा केओएच का है, equals to normality into volume किसका? वॉल्यूम एमएल में किसका? एसिड का, तो ये एसिड का होगा। So this will be of acid. तो normality into volume of acid will be equal to normality into volume of KOH, and ensure करना वॉल्यूम आप एमएल में रख रहे हो, एमएल में निकाल रहे होगे, ठीक है। अब यहां पर मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स तो आ, हमारे बेस के सीधे तौर पे आ जाएंगे। कैसे आ जाएंगे? मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स बेस के कितने, बेस के कितने आएंगे? normality इंटू वॉल्यूम करेंगे, normality इंटू वॉल्यूम, तो 0.54 इंटू 20, एमएल में है तो लीटर में कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं है क्योंकि हम मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स निकाल रहे हैं। विल बी इक्वल टू इसकी normality इंटू इसका वॉल्यूम, इसकी normality इंटू इसका वॉल्यूम, लेकिन इसकी जो normality इंटू वॉल्यूम आएगा वो मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स तो आएंगे जो मोल्स के हिसाब से सिर्फ एन फैक्टर से बदल जाते हैं। यानी कि अगर मेरे को मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स निकालना है तो मैं मिलीमोल्स, मिलीमोल्स में एन फैक्टर मल्टीप्लाई कर दूं, तो मिलीमोल्स में मैं इसका एन फैक्टर मल्टीप्लाई कर दूं, और किसका एन फैक्टर? किसी एसिड का, और हमें पता है भैया एसिड का जो एन फैक्टर होगा वो बेसिसिटी होगी, तो मतलब इस, इसकी जगह मैं क्या लिख सकता हूं? Millimoles of acid Millimoles of acid into इसका एन फैक्टर, एन फैक्टर क्या होगा, क्योंकि ये एसिड है और एसिड का एन फैक्टर उसकी बेसिसिटी होती है, तो it will be into basicity. यहां से अपन निकाल लेंगे, which is equal to 0.54 into 20, 0.54 into 20। समझ में आया? तो ये 0.54 इंटू 20 ऑलरेडी लिखा हुआ है, सो दिस इज 0.54 इंटू 20। अब मिलीमोल्स बस निकालना है अपने को, तो बेसिसिटी अपने आप पता चल जाएगी। मिलीमोल्स को निकालने के लिए क्या करेंगे, यहां पर देखेंगे मिलीमोल्स को निकालने के लिए ये डेटा का इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि सबसे पहले अपन मोल्स निकाल लेंगे। Moles will be equal to given mass upon molar mass, तो given mass is 0.45 upon molar mass is 90, तो ये डेसिमल उचकाएंगे, दो जीरो नीचे बढ़ेगा, 45 वन जा 45 टू जा, तो 1 upon 200 will be moles, 1 upon 200 will be moles. So now millimoles will be equal to, millimoles कितने हो जाएंगे, 1 अपॉन 200 इंटू 10 की पावर 3, क्योंकि एक मोल में 10 की पावर 3 मिलीमोल्स होते हैं, तो 1 अपॉन 200 मोल्स में 1 अपॉन 200 इंटू 10 की पावर 3 होंगे, बोले तो 1000 upon 200 which is nothing but 5। तो ये मिलीमोल्स कितने आ गए भाई, ये मिलीमोल्स आ गए 5, तो 5 मिलीमोल्स आ गए 5, बस यहां रख दो, तो this will be 5 into basicity equals to 0.54 into 20। Clear हो गया? 5 into basicity equal to 0.54 into 20, basicity निकल जाएगी। वही पूछा हमसे क्वेश्चन में, वही पूछा हमसे the basicity of acid is, तो बेसिसिटी निकल जाएगी। यहां पर देखेंगे basicity will be equal to, basicity will be equal to कितना हो जाएगा, 0.54 इंटू 20 अपॉन 5, तो ये अप्रोक्सीमेटली कितना हो जाएगा, 0.54 और 5, ये 0.1 हो जाएगा, 0.1 और 0.1 into 20 will be equal to 2, तो it will be equal to 2, तो basicity will come out to be 2 as per the option. B option बिल्कुल करेक्ट होगा क्योंकि बेसिसिटी हमारी भी 2 आ रही है। क्लियर हो गया? तो एन फैक्टर आपका हमेशा होल नंबर में होगा, इंटीजर होगा कोई, तो इंटीजर विल बी 2.54 को हम 1 डेसिमल तक लिखेंगे तो 0.5, 0.5 अपॉन 5 is 0.1, 0.1 is into 20 is 2, तो basicity will come out to be 2। तो ये बेसिसिटी आ गई कितनी exactly 2। So this is what you are having as its basicity, और ये आपको बेसिसिटी मिलेगी। वो भी normality जो दे रखी थी वो 0.54 नॉर्मल दे रखी थी, ये अपन ने 0.54 नॉर्मल को 0.5 भी मान सकते। तो यहां पर आपकी बेसिसिटी कितनी आ जाएगी, 2 आ जाएगी। तो this will become basicity equal to 2 as per the option. Second question option सही है, बी ऑप्शन, क्योंकि इसकी बेसिसिटी 2 आएगी।
संपट पड़ी बात। तो कभी भी कोई रिएक्शन अगर हो रही है तो इसका मतलब यह हो गया कि उसके मिलीमोल्स जो होंगे वो आपस में इक्वल होंगे, या कह लो उसके ग्राम इक्विवेलेंट्स आपस में इक्वल होंगे। तो मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स हमने निकाल लिए, इसके आपस में इक्वल होंगे तो मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स इसके और इसके इक्वल होंगे, और फिर हमने इक्वेशन यहां पर लगा दी। और इनफैक्ट यह भी कह सकते हो कि अगर ये कंप्लीटली न्यूट्रलाइज कर रहा है तो इसके मिलीमोल्स और इसके मिलीमोल्स सेम होंगे। आप इस तरीके से भी कर सकते थे। तो मिलीमोल्स और मिलीमोल्स सेम होते तो इसको भी मिलीमोल्स निकाल लेते, लेकिन इसके मिलीमोल्स मिलीग्राम के बराबर आते क्योंकि इसका एन फैक्टर वन हो जाता, क्योंकि KOH का OH माइनस एक ही निकलेगा ना, तो इसका एन फैक्टर वन हो जाता। तो आप मिलीमोल से भी निकाल सकते हो और मिलीग्राम इक्विवेलेंट से भी निकाल सकते हो, but this is how we can calculate this answer. और normality इंटू वॉल्यूम करके ये हमारा फाइनल आंसर आएगा। क्लियर? स्क्रीनशॉट लेंगे, आगे फिर चर्चा करेंगे। क्लियर हुआ फिफ्थ क्वेश्चन? कोई रॉकेट साइंस नहीं। और देखो normality लोग कहते हैं बड़ी मुश्किल है, मैं तो कहता हूं सबसे आसान यही है, क्योंकि देखो मोलारिटी या मोलालिटी या मास परसेंटेज में क्या है कि अगर कोई रिएक्शन है, ए और बी रिएक्ट कर रहे हैं, तो ए और बी के जरूरी नहीं है सेम मोल्स रिएक्ट करें या नहीं करें। मतलब ए के मोल्स बी के मोल्स सेम हो या नहीं हो ऐसा जरूरी नहीं है, ए के अलग मोल्स बी के अलग मोल्स से रिएक्ट कर सकते हैं। मास तो बिल्कुल नहीं हो सकता क्योंकि ए का कुछ और मास बी के कुछ और मास से रिएक्ट करेगा, ऐसा तो बिल्कुल मतलब आ, बहुत पॉइंट जीरो वन परसेंट चांसेस है कि दोनों के मास सेम होंगे, अदरवाइज तो हमने अब तक जितनी भी रिएक्शन देखी दोनों के अलग अलग मास ही रिएक्ट करते हैं। तो मास और मोल्स में दिक्कत क्या है कि ए और बी अगर रिएक्ट कर रहे हैं तो इनके कभी ए और बी के मोल सेम हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते हैं, मास सेम हो सकता है, नहीं भी हो सकता, लेकिन जो ग्राम इक्विवेलेंट्स होंगे ए और बी के वो हमेशा सेम होंगे, हमेशा सेम होंगे। ए के ग्राम इक्विवेलेंट्स बी के ग्राम इक्विवेलेंट्स के इक्वल होंगे, और ग्राम इक्विवेलेंट्स मतलब मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स। बात क्लियर हो गई? तो ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, इसी तर्क पे ज्यादातर क्वेश्चन ग्राम इक्विवेलेंट्स वाले हो जाते हैं। ठीक है, फिफ्थ क्वेश्चन डन हो चुका है। Let's move to the sixth question. Sixth question यहां पर देखते हैं। सिक्स्थ क्वेश्चन हमारे सामने है, find the normality of H2SO4 having 50 milli equivalents in 2 litres. Lallu question है, normality निकालना है। normality किसमें निकालना है अपन? H2SO4 having okay, number of milli equivalents या कह लो milli equivalents of solute, normality is equal to milli equivalents of solute, milli equivalents of solute upon Volume of solution upon volume of solution, किसमें? मिलीलीटर में। ये बात याद रखना, थाउजेंड मत करना, थाउजेंड कर दोगे तो फिर बात क्या हो गई, फिर तो लीटर में ही चला गया। तो मिली इक्विवेलेंट्स निकाल रहे हो तो वो एमएल में ही निकालना। हाँ, अगर ये इक्विवेलेंट्स होता, ग्राम इक्विवेलेंट्स होता तो फिर यहां लीटर कर देते, या अगर यहां मिलीलीटर करते तो ऊपर थाउजेंड करते, तो थाउजेंड करके वो लीटर में ही जा रहा है। लेकिन milli equivalents will be in ML, क्योंकि normality क्या है? Number of milli equivalents of solute present per ml of the solution. ML, एक एमएल में कितने हैं, ठीक है। तो normality will be equal to, बोलेंगे भाई मिली इक्विवेलेंट्स कितने दे दिए, 50। सिंपल फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है। दो लीटर, दो लीटर मतलब 2000 मिलीलीटर, खत्म बात। तो normality will be one by forty, one by forty, तो ये वन बाय फोर्टी हो गई, क्लियर हो गया। तो वन बाय फोर्टी, तो one by forty can be written as zero point zero two, clear हो गया, क्योंकि फोर्टी इंटू टेन की पावर यहां पर अपन क्या कर सकते हैं, वन बाय फोर्टी, तो it will be zero point zero two five milli equivalents per ml. So this will be normality जो मिली इक्विवेलेंट्स पर एमएल में आएगी, वन बाय फोर्टी। क्लियर हो गया। वन बाय फोर होता तो कितना होता, जीरो पॉइंट टू फाइव होता ना, एक बटे चार is point two five, but this is one upon forty, one upon forty is zero point zero two five. So this will become milli equivalents, और ये हमारे पास मिली इक्विवेलेंट्स आ गया जो कि क्वेश्चन नंबर सिक्स होगा। तो इस हिसाब से क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो आंसर आएगा वो आएगा zero point zero two five. Subjective question था बट लल्लू क्वेश्चन था, सिंपल फॉर्मूला बेस्ड था, कैच था मिली इक्विवेलेंट्स और एमएल में, ठीक है। तो ये हमें पता चल गया। स्क्रीनशॉट लेंगे, अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। Let's move to another question. Sixth question के बाद चलते हैं भैया सेवेंथ क्वेश्चन की तरफ और देखते हैं सेवेंथ क्वेश्चन कैसे सॉल्व होगा। ओके, क्वेश्चन नंबर सेवेंथ क्या दिया हुआ है? Calculate normality and molarity of the following. बहुत शानदार, आपको normality भी निकालना है और मोलैरिटी भी निकालना है। मतलब जो डेटा आपके सामने दिया हुआ है उसमें आप normality भी निकाल सकते हो और मोलैरिटी भी निकाल सकते हो। तो अब मेरे को बताओ, क्या हम दोनों को अलग अलग निकालें या एक से ही दूसरा निकल सकता है? एक से ही दूसरा निकल सकता है, याद है? तो अपन के लिए आसान क्या है, मोलैरिटी निकालना, क्योंकि मोलैरिटी सीधे सीधे निकल जाती है एक ही फॉर्मूले पर बेस्ड। normality के लिए क्या होता है, ग्राम इक्विवेलेंट्स पहले निकालो, ग्राम इक्विवेलेंट्स को निकालने के लिए इक्विवेलेंट मास पहले निकालो, इक्विवेलेंट मास को निकालने के लिए एन फैक्टर, मतलब बहुत लपेसन है भाई। तो अपन normality और मोलैरिटी में कोई प्रेफरेंस देना है तो अपन मोलैरिटी को निकालने का प्रेफरेंस देंगे।
किसको निकालने का? मोलैरिटी को निकालने का प्रेफरेंस देंगे, मोलैरिटी को। तो अपन क्या करेंगे, सबसे पहले सबकी मोलैरिटी निकालेंगे, उस मोलैरिटी से उन सबका एन फैक्टर बोले तो वैलेंसी फैक्टर मल्टीप्लाई कर देंगे, और जैसी वैलेंसी फैक्टर मल्टीप्लाई करेंगे you will get this as normality, you will get this as normality. तो मोलैरिटी में क्या करेंगे, एन फैक्टर मल्टीप्लाई करेंगे and suddenly you will get normality. तो normality हो जाएगी मोलैरिटी इंटू एन फैक्टर। देखेंगे यहां पर, अब देखेंगे यहां पर तो अपन क्या करते हैं, सबकी मोलैरिटी निकालना चालू करते हैं और एन फैक्टर तो सबका पता ही चल ही जाएगा। पहले वाले केस की निकालते हैं 0.74 gram calcium hydroxide in 5 ml of solution, बहुत बढ़िया। तो ए वाले की अपन सबसे पहले मोलैरिटी निकाल लेते हैं। बोलो गिवन मास, मोलैरिटी का फॉर्मूला एक बार लिख दे यहां पर, मोलैरिटी का एकदम खोलकर फॉर्मूला लिख दे, क्या है, given mass upon molar mass, this will become moles into thousand, क्योंकि मैं जो वॉल्यूम रखूंगा Solution का वो एमएल में रखूंगा, तो volume of solution in ml, this will be your molarity. ठीक है, so this will be your molarity. रख दें given mass 0.74, molar mass calcium hydroxide, बहुत बढ़िया, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड इधर लपकेंगे, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का भाई molar mass CaOH whole twice, CaOH whole twice, calcium is 40, OH is 17, 17 into 2, 34, 34 plus 40, 74। तो यहां कितना आ गया 74 इंटू वॉल्यूम किसमें एमएल में, 1000 चलेगा ऊपर अपॉन 5। क्या करें, मोलारिटी इक्वल टू 0.74, ये उचकेगा तो नीचे दो जीरो बढ़ेंगे, ये कैंसिल, ये कैंसिल, 100, ये कैंसिल, ये कैंसिल, 10 बाय 5 बोलो कितना आ गया 2, तो मोलारिटी will be 2 molar. ये मोलारिटी आ गई पहले वाले की। बोलेंगे मोलारिटी में अगर एन फैक्टर मल्टीप्लाई कर दें तो मोलारिटी में अगर एन फैक्टर मल्टीप्लाई कर दे तो normality आएगा। So normality will be equal to molarity will be 2m into N factor. Calcium hydroxide है कितने OH माइनस, एसिडिटी क्या है 2, क्योंकि दो OH माइनस आयन देगा 2, तो 2 into 2, so normality will come out to be 4 gram equivalents per litre. So it will be 4 gram equivalents per litre. तो normality 4 आ गई, मोलारिटी 2 आ गई।
So this is normality 4 gram equivalents per liter and this is molarity which is 2m। तो पहले वाले केस के लिए आ गया हमारे पास मोलारिटी 2, normality 4। सिंपल था, कोई रॉकेट साइंस नहीं था। This was the first question, A question. Clear हो गया? चलो चलते किस पर, बी क्वेश्चन पर। बी क्वेश्चन क्या कह रहा है? 3.65 gram of HCl in 200 ml of solution. Again molarity निकालते बी वाले में, तुम बी वाले में मोलारिटी कितना है, गिवन मास 3.65, मोलार मास HCl का देखेंगे, HCl का मोलार मास 36.5। कैसे? H का कितना होता है 1, Cl का 35.5, 35.5 और 1 36.5 इंटू 1000, क्योंकि वॉल्यूम ml में दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है 200 ml, तो 200 ml। 3.65 अपॉन 36.5, तो यहां नीचे दो जीरो बढ़ेंगे, ऊपर एक जीरो बढ़ेगा, यहां पर 1 बाई टेन बचेगा, 1 बाई टेन, ठीक है, और ये 10 से एक जीरो कैंसिल, 100 बाई 200, तो molarity will be equal to 1 by 2, बोले तो 0.5, मोलारिटी विल बी 0.5। बोलेंगे normality will be molarity into N factor, molarity कितनी है 0.5 इंटू एन फैक्टर, बोलेंगे क्या है HCl, HCl की बेसिसिटी बोले तो कितने H प्लस आयंस दे सकता है, एक, there is only one replaceable H plus ions, तो 0.5 इंटू 1, तो 0.5 इंटू 1 इज 0.5, क्योंकि एन फैक्टर 1 है ना, इसलिए मोलारिटी और normality सेम आएगी, दैट इज 0.5। तो इसकी मोलारिटी और normality दोनों सेम आएगी, दैट इज 0.5। तो मोलारिटी भी 0.5 and normality is also 0.5। Clear हो गया सारी चीजें, कोई दिक्कत नहीं है। सेकंड वाला पार्ट भी कंप्लीट हो गया। Let's move to the third part, C part पे चलते हैं। सी पार्ट पर चलते हैं, इसके लिए एक्स्ट्रा स्लाइड ले लेते हैं। सी पार्ट क्या कहता है देख लेते हैं पहले। सी पार्ट किसका पूछ रहा है भाई? 1 by ten moles of H2SO4 in 500 ml of solution. ये सीधे मोल्स दे दिए यहां पर। 1 by ten moles of H2SO4 in 500 ml solution. तो we have molarity equals to moles upon volume of solution in ml into 1000. Moles कितने दे दिए 1 by 10, so this will become 1 by 10 into 1000 ऊपर चल ही रहा है, और वॉल्यूम Solution का ml में कितना दे रखा है 500। तो क्या करें, इसको सॉल्व करेंगे सिंपल, तो क्या बचेगा यहां पर, ये तीनों zero cancel, so it is only 1 by 5, 1 by 5 is nothing but 0.2 molar. तो molarity will be 0.2 Molarity will be equal to 0.2 molar, 0.2 molar. What is normality? Molarity into N factor. किसका केस है? H2SO4 का केस है। बोलेंगे H2SO4 acid है तो इसकी बेसिसिटी इसका एन फैक्टर, और बेसिसिटी बोले तो कितने H प्लस आयंस दे सकता है, तो ये दो H प्लस आयंस दे सकता है, तो N की वैल्यू 2 हो गई। तो normality will be equal to molarity is 0.2 into 2, 0.2 into 2, तो normality will be equal to 0.4 gram equivalents per litre. तो 0.4 ग्राम इक्विवेलेंट्स पर लीटर, तो मोलारिटी आ गई 0.2 और normality आ गई 0.4। सिंपल क्वेश्चन था, ठीक है। तो देखो अपन ने ऐसे ही करना है, मोलारिटी पहले निकालना है और फिर मोलारिटी में एन फैक्टर का मल्टीप्लाई करके normality निकालना है। अदरवाइज तुम अगर जैसे कन्वेंशनल तरीका है normality को निकालने का, वैसे अगर निकालोगे तो क्वेश्चन में आधा घंटा लग जाएगा तीनों पार्ट सॉल्व करने में। पहले पूरी मोलारिटी निकालो, फिर तुम normality निकालो, normality में इतने लपेसन है, पहले तुम्हें ग्राम इक्विवेलेंट निकालने हैं जिसके लिए तुम्हें इक्विवेलेंट मास निकालना है, इक्विवेलेंट मास के लिए तुम्हें एन फैक्टर निकालना है। तो मतलब तुम समझ गए ना, इससे अच्छा तो सीधा मोलारिटी निकालो, मोलारिटी में एन फैक्टर का मल्टीप्लाई करो, normality सामने आ जाती है। और एन फैक्टर बड़े सिंपल थे क्योंकि ये बेस था, ये दोनों एसिड थे, तो बेस में जितने OH माइनस आयन निकले और एसिड में जितने H प्लस आयन निकले, हर एसिड की बेसिसिटी एन फैक्टर होती है और हर बेस की एसिडिटी एन फैक्टर होती है। क्लियर हो गया वाला question? So we are done with the question number 7। ठीक है, स्क्रीनशॉट लेंगे फिर हम आगे चर्चा करते हैं, स्क्रीनशॉट लेंगे। चलो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। Let's move to the eighth question now. आठवां क्वेश्चन चलते हैं। सातवें क्वेश्चन का ये वाला पार्ट का भी स्क्रीनशॉट ले लो। क्लियर हो गया, ले लिया screenshot. Let's move to another question. अब चलते हैं आठवें क्वेश्चन पर। आठवां क्वेश्चन देखेंगे भाई, आठवां क्वेश्चन समझेंगे। Calculate the normality of the resulting solution. अच्छा, calculate the normality of the resulting solution. Normality निकालनी है आपको रिजल्टिंग Solution की, मतलब दो Solution को फिर मिक्स कर रहे होंगे। जैसे ये वर्ड आता है ना रिजल्टिंग Solution, तो अपने मन में घंटियां ये बजती हैं कि भैया दो Solution को ये लोग क्या कर रहे होंगे, आपस में मिक्स कर रहे होंगे। Made by adding two drops, Two drops, two drops बोले तो 0.1 ml of 0.1 normal H2SO4 in 1 litre of distilled water, in 1 litre of distilled water. ठीक है, एक लीटर डिस्टिल्ड वाटर है मतलब प्योर वाटर है, और एक लीटर डिस्टिल्ड वाटर है जिसमें आपने, जिस, जिसमें आपने दो drop point one M L point one normal H two S O four के मिलाए। ठीक है, तो हम ये कह सकते हैं कि एक तरीके से ये डाइल्यूशन किया गया है, एक तरीके से ये डाइल्यूशन किया गया है। और भैया जब डाइल्यूशन किया गया है तो इसका मतलब मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स पहले और बाद के सेम होंगे। कहना तो चाहिए बल्कि ग्राम इक्विवेलेंट्स पहले और बाद के सेम होंगे, लेकिन जो वॉल्यूम दिया हुआ है क्योंकि वो एमएल में दिया हुआ है तो मैं मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स बोलूंगा। तो मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स डाइल्यूशन से पहले और डाइल्यूशन के बाद में सेम होंगे, तो milligram equivalents will remain the same. तो milligram equivalents before dilution will be equal to milligram equivalents after dilution. तो milligram equivalents before dilution will be equal to milligram equivalents after dilution. So this implies milligram equivalents पहले कितने होंगे? 0.1 into 0.1, 0.1 into 0.1। क्यों होंगे ऐसा 0.1 into 0.1? क्योंकि ये ml है और ये normality, normality into volume करते हो तो मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स आते हैं। तो 0.1 अगर ये ml में है तो मिलीग्राम ही निकलेगा इंटू 0.1। तो अब मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स आफ्टर डाइल्यूशन कितना होगा? मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स आफ्टर डाइल्यूशन मतलब जब ये मिल चुका है तो मिल चुका है तो normality वही तो निकालनी है, फाइनल रिजल्टेंट मोलारिटी। तो रिजल्टेंट मोलारिटी, रिजल्टेंट normality निकालनी है इनटू वॉल्यूम। वॉल्यूम कितना है? एक लीटर है भाई, एक लीटर है आफ्टर डाइल्यूशन, 0.1 ml add होगा, लेकिन एक लीटर मतलब 1000 ml, क्योंकि आप मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स निकाल रहे हो तो 1000 हो गया। तो यहां से क्या आ जाएगी? Normality will be equal to 0.1 into 0.1 upon 1000। क्या हो जाएगा ये? 10 की पावर माइनस फाइव, because this is 10 की पावर माइनस वन, 10 की पावर माइनस वन और फिर 10 की पावर माइनस थ्री, तो 10 की power total minus five gram equivalents per litre. तो this is gram equivalents per litre. So this will be 10 की power minus five gram equivalents per litre. तो ये आपकी आ जाएगी रिजल्टेंट normality. normality देखने को मिलेगी 10 की power minus five gram equivalents per litre. So this will become gram equivalents per litre.
क्लियर हो गया? सो दिस विल बिकम 10 की पावर माइनस फाइव ग्राम पर, ग्राम इक्विवेलेंट्स पर लीटर, और ये आपकी normality रहेगी। This will be the normality जो रिजल्टेंट होगी। क्या लो, जो रिजल्टेंट होगी, क्योंकि ये रिजल्टेंट normality है ना आफ्टर डाइल्यूशन, तो 10 की पावर माइनस फाइव। तो इसका आंसर क्या हो गया भाई? इसका आंसर आ गया 10 raise to the power minus five normal solution रहेगा जो फाइनल normality दिखाएगा। तो ये आंसर हमारा आएगा, ये आंसर आएगा। क्लियर हो गया? क्लियर हो गया? कोई कोई टफ क्वेश्चन नहीं। अगर तुम्हें ग्राम इक्विवेलेंट्स, मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स के कंसेप्ट क्लियर है तो normality में कोई टफ क्वेश्चन नहीं है। ये एट्थ क्वेश्चन है जो बड़ा आसानी से हो गया। स्क्रीनशॉट लपकेंगे, फिर हम नाइन्थ क्वेश्चन पे चलते हैं। स्क्रीनशॉट लपकेंगे। Okay, let's move to the ninth question now. Ninth question पे चलते हैं। नाइन्थ क्वेश्चन क्या कहता है? What volume at NTP. Ninth question क्या कहता है? What volume at NTP of ammonia gas will be required to be passed into 30 ml of normal H2SO4 solution. This is normal. NH2SO4 कुछ होता नहीं है क्योंकि नॉर्मल, एक नॉर्मल है, 30 ml of normal H2SO4 solution to bring down the acid normality to 0.2 normal. अच्छा, एक बात कंफर्म है, वो ये कह रहे हैं कि 30 ml NH2SO4 solution में, 30 ml के एक नॉर्मल H2SO4 solution में अमोनिया गैस कुछ पास की गई जिससे इसकी normality बदल गई, और normality कितनी हो गई? 0.2 नॉर्मल हो गई। अब आपको बताना है उस अमोनिया गैस का एनटीपी पर कितना वॉल्यूम ऐड किया होगा, ठीक है। और बल्कि कहना चाहिए it should not be at NTP, it should be at STP, क्योंकि एनटीपी के लिए तो फिर हमें आइडियल गैस इक्वेशन यूज करनी पड़ती है, तो इट शुड बी एसटीपी। तो तुम भी करेक्ट कर लेना, it has to be STP. समझ आया क्या हुआ कि पहले क्वेश्चन समझेंगे, क्वेश्चन समझेंगे, लॉजिकल क्वेश्चन है। क्वेश्चन में वो ये कह रहे हैं कि पहले आपके पास एक कंटेनर था जिसमें आपने क्या भरा हुआ था, H2SO4 भरा हुआ था, ये H2SO4 भरा हुआ था, ठीक है। So this is H2SO4 solution, this is H2SO4 solution. और इस H2SO4 का जो वॉल्यूम दिया था वो दिया था 30 ml, और जो normality दी थी वो दी थी 1, क्योंकि normality n बोली है ना, n मतलब 1, तो normality कितनी दी थी इसकी, 1, normality 1 दी थी। अब इसमें बोल रहे हैं कि भैया इसमें अमोनिया गैस को पास किया गया, अमोनिया गैस, तो एक बात क्लियर है, अमोनिया बेस होता है, H2SO4 acid होता है, तो 100% इसको न्यूट्रलाइज करेगा, लेकिन पूरा कर नहीं पाएगा क्योंकि वो कह रहे हैं कि इसकी normality कम हो गई, normality इसकी कम हो गई। तो फाइनल अब इसकी normality जो आ गई H2SO4 solution की, H2SO4 solution की जो normality आ गई वो कितनी आ गई बोल रहे हैं, 0.2 नॉर्मल, 0.2 नॉर्मल। तो normality 0.2 कम हो गई ना, पहले 1 थी, अमोनिया गैस पास किया तो 0.2 normality आ गई। आपको यह बताना है ये अमोनिया गैस एसटीपी पर कितना वॉल्यूम रखती होगी। तो एक बात समझो मेरी, पहले H2SO4 के कुछ मिली, मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स होंगे, मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स, क्यों मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स? क्योंकि वॉल्यूम एमएल में, ग्राम इक्विवेलेंट भी निकाल सकते हो, बट मैं मिलीग्राम इक्विवेलेंट की बात कर रहा हूं। तो पहले H2SO4 के कुछ मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स होंगे जो normality इंटू वॉल्यूम करके आ जाएंगे, बाद में भी इसके कुछ मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स होंगे क्योंकि बाद में normality दी हुई है और बाद का वॉल्यूम हमें पता है वही होगा, क्योंकि वॉल्यूम में थोड़ी ना कोई चेंज हुआ H2SO4, क्योंकि वॉल्यूम कुछ H2SO4 को डाइल्यूट किया थोड़ी ना या कंसंट्रेटेड थोड़ी ना किया है, उसमें तो सिर्फ अमोनिया गैस पास की गई है। तो पहले जो वॉल्यूम था 30 ml, बाद में भी 30 ml रहेगा अमोनिया गैस के पास होने के बाद भी, तो वॉल्यूम वही रहेगा। तो बाद के मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स भी कुछ आएंगे, तो पहले के कुछ मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स आएंगे, बाद के कुछ मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स आएंगे, दोनों सेम तो होंगे नहीं, क्योंकि अमोनिया गैस ने कुछ normality कम कर ली है, तो मतलब कुछ ग्राम इक्विवेलेंट्स कम हो गए होंगे, मतलब कुछ ग्राम इक्विवेलेंट्स अमोनिया लेकर जा, जा चुका होगा, क्योंकि अमोनिया ने अगर H2SO4 की normality घटाई है तो वो कैसे घटाई होगी, उसके मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स अपने साथ लेकर निकल लिया होगा अमोनिया। तो अमोनिया कितने मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स लेकर निकला है वो पहले हम निकालेंगे, क्योंकि H2SO4 के मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स में लॉस हुआ होगा और जितना लॉस हुआ होगा H2SO4 के मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स में उतने मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स अमोनिया के भी लग गए होंगे, क्योंकि दोनों के मिलीग्राम इक्विवेलेंट सेम होंगे तभी तो रिएक्ट करे होंगे। तो इसके lost milligram equivalents will be equal to milligram equivalents of ammonia. Milligram equivalents of ammonia से अमोनिया का मास मिल जाएगा, मोल्स वाले फंडे से लगा देंगे तो अमोनिया का मास मिल जाएगा। अमोनिया का अगर मास मिल गया तो तुम्हें वॉल्यूम निकालना है एसटीपी पर, लल्लू सी चीज है फिर तो। मास से मोल्स निकाल लेंगे, मोल से फिर हम वॉल्यूम निकाल लेंगे, क्योंकि एक मोल वॉल्यूम एसटीपी पर कोई भी गैस हो 22.4 लीटर करती है। अमोनिया के मोल्स अभी पता चल जाएंगे थोड़ी देर में, तो अपन को पता चल जाएगा उसका कितना वॉल्यूम है। लॉजिक समझ आया क्वेश्चन का? क्वेश्चन अच्छा था, क्वेश्चन अच्छा था, क्वेश्चन का लॉजिक समझ में आया। तो पहले आपको इनिशियल मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स निकालने हैं H2SO4 के before passing ammonia gas. So Initial milligram equivalents, initial milligram equivalents of H2SO4 before passing NH3 gas is equal to normality into volume. बताओ normality into volume कितना है? 1 into 30, so it is 30. Milligram निकाल रहा हूं तो ml में ही लेकर चलूंगा वॉल्यूम 30. Final milligram equivalents, final milligram equivalents of H2SO4 after passing NH3 gas, after passing NH3 gas कितना होगा? फाइनल normality इंटू वॉल्यूम। और फाइनल normality इंटू वॉल्यूम कितना है? 30 इंटू 0.2, क्योंकि volume will remain the same, normality घट गई है, 1 से 0.2 हो गई है, तो it will come out to be 6, 6, ये 30, ये 6। तो milligram equivalents lost will be equal to, तो milligram equivalents lost will be equal to 30 minus 6, भैया 24 मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स लॉस हो गए, और जितने इसके लॉस हुए हैं will be equal to milligram equivalents of ammonia, क्योंकि उतने ही अमोनिया के रिएक्ट किए होंगे। तो ये मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स किसके हैं? अमोनिया के भी हैं, क्योंकि उतने अमोनिया के मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स रिएक्ट किए होंगे। और यही खास बात है ग्राम इक्विवेलेंट्स और मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स की। कोई रिएक्शन में अगर कोई दो चीजें आपस में रिएक्ट कर रही हैं तो उनके ग्राम इक्विवेलेंट्स और मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स तो बराबर होंगे। तो भैया अमोनिया के जितने H2SO4 के जितने खर्च हो गए, जितने लॉस हो गए, उतने अमोनिया के यूज किए गए होंगे, क्योंकि अमोनिया के उतने ही मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स ने H2SO4 के उतने मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स के साथ रिएक्शन कर ली, तो इसलिए तो कुछ चले गए, तो वो कितने चले गए? 24। तो milligram equivalents of ammonia is 24, milligram equivalents of ammonia is 24। Clear हो गया? What is milligram equivalents of ammonia? Moles of ammonia into N factor of ammonia, moles of ammonia into N factor of ammonia, और वो भी, अ, मिलीमोल्स निकालने तो इंटू 10 की पावर 3। संपट पड़ी क्या बात? देखेंगे अपन, देखेंगे। So now milligram equivalents of ammonia will be equal to milligram Equivalents of NH3 will be equal to moles of ammonia into N factor into thousand. Thousand क्यों आया? क्योंकि मिलीमोल्स चाहिए, तो मोल्स में थाउजेंड का मल्टीप्लाई करोगे तो मिलीमोल्स आएंगे, बिकॉज दिस इज मिलीग्राम। अगर ये ग्राम इक्विवेलेंट्स होता तो मोल्स इंटू एन फैक्टर होता, लेकिन ये मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स है तो it should be millimoles into N factor, और we can write as moles into N factor into thousand. अब अमोनिया का एन फैक्टर याद रखना ओनली वन होता है, क्योंकि as a base it can only accept one H plus ion, it can accept only one H plus ion, तो its N factor has to be one. ये बात याद रखना। बहुत लोगों को कंफ्यूजन होती है अमोनिया का एन फैक्टर, वो कहते हैं तीन एच निकाल सकता है सर, तीन होता है। नहीं भैया, अमोनिया का एन फैक्टर वन होता है, ये बात याद रखना, only one, because it can accept one H plus. Ammonia ammonium ion बन सकता है, प्रोटॉन एक्सेप्टर है एक तरीके का, इसलिए वो बेस है। और कितने प्रोटॉन एक्सेप्ट कर सकता है? वन, तो वो उसका एन फैक्टर होगा। तो भैया एन फैक्टर वन हो गया, बहुत बढ़िया। तो moles of ammonia will be equal to given mass, जो हमें निकालना पड़ेगा, given mass upon molar mass, molar mass is 17 into 1 into 1000 equals to milligram equivalents of ammonia, जो 24 आ रहे थे, आ रहे थे 24, बस खेल खत्म। वेट आ गया आपका 24 इंटू 17 अपॉन हजार। कैल्सी ले लो भाई इसके लिए, तो मैं तो ले लूं कैल्सी, तुम तो मैनुअली सॉल्व करो इसको। 24 into 17, 408 divided by 1000, 0.408 किस में आएगा? ग्राम में आएगा। बहुत बढ़िया, तो ये आपका वेट आ गया 0.408 ग्राम, ये वेट आ गया। मोल्स निकालने, मोल्स निकालने पहले। So now moles of ammonia, moles of ammonia NH3, given mass 0.408 upon molar mass 17, कितना आ गया मोल्स? 0.024, 0.024 will be the moles. ठीक है, नाउ अब हमें क्या पता है, अब हमें क्या पता है, now 1 mole of ammonia at STP occupies 22.4 liter of volume, occupies 22.4 liter of volume. So this implies एक मोल अमोनिया 22.4 लीटर करता है, हमारे पास 0.024 मोल्स हैं, तो इसका कितने वॉल्यूम होगा? 22.4 into 0.024 equal to 22.4 into 0.024 will come out to be 0.5376 liters, which can be written as 537.6 milliliters. तो ये वो वॉल्यूम है जो हमें जरूरत पड़ेगी अमोनिया का एसटीपी पर, जो उस H2SO4 के normality को 1 से 30 ml H2SO4 की 1 normality के Solution को 0.2 नॉर्मल पे ले आएगा, 0.2 नॉर्मल पे ले आएगा। तो कितना वॉल्यूम चाहिए? 537.6 ml। And I suppose it was the subjective question, yes it was the subjective one. तो आंसर क्लियर हो गया हमारा, कितना आ जाएगा? 537.6। So the answer will come out to be 537.6 ml. 537.6 ml will be the final answer और ये 537.6 ml आपका यहां पर आ रहा है। क्लियर हो गया? कैलकुलेशन सारे क्लियर है? कैसे क्या क्या चीजें करें? पहले हमने यहां से क्या कर लिया, कितने मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स लॉस हो रहे हैं हमने उसका पता कर लिया। पता चला भैया 24 मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स लॉस हो रहे हैं, क्योंकि पहले थे 30, बाद में हो गए 30 इंटू पॉइंट टू तो सिक्स हो गया, ठीक है। 30 माइनस सिक्स ट्वेंटी फोर, क्योंकि 30 माइनस सिक्स क्या था 24, इतने लॉस हो गए। जितने लॉस हुए होंगे वो अमोनिया से रिएक्ट किए होंगे, तो जितने लॉस हुए वो एक्चुअली अमोनिया के भी मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स उतने ही होंगे, तो अमोनिया के मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स भी 24 आ गए। अब मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स हमें पता है किसके बराबर होता है, moles of ammonia into N factor into thousand, मतलब मिली मोल्स इंटू एन फैक्टर के बराबर। तो मिली मोल्स ऑफ अमोनिया हमको पता है कि given mass upon molar mass क्या करके आता है, इंटू वन इंटू थाउजेंड। ये समझ में आया? मोल्स ऑफ अमोनिया ये होता है डब्ल्यू बाय सेवनटीन, इसके इक्वल 24 कर दिया। यहां से अपन ने डब्ल्यू की वैल्यू निकाल ली, 24 into seven, seventeen by thousand, point four zero eight gram. हमें पता है वेट आ गया हमारे पास अमोनिया का, हम 17 से डिवाइड करके मोल्स निकाल लेंगे, बिकॉज अमोनिया का मोलर मास है 17, तो 0.024 मोल्स आ गए। अब हमें ये पता है एक मोल अमोनिया गैस 22.4 लीटर का वॉल्यूम ऑक्यूपाई करती है एसटीपी पर, लेकिन वी हैव 0.024 मोल्स, तो 0.024 मोल्स कितना वॉल्यूम ऑक्यूपाई करेगी, 22.4 into 0.024, so that comes out to be 0.5376 litre, जिसको हमने एमएल में लिख लिया, तो 537.6 एमएल ये आपका आंसर होगा। क्लियर हो गया? So this is our final answer, ये आपका आंसर होगा।
So this is your final answer. Clear हो गया? पहले इसका स्क्रीनशॉट लेंगे जल्दी से, फिर इस वाले पार्ट का स्क्रीनशॉट लेंगे। ओके, सो क्लियर हो गया question. So this was question number ninth. उम्मीद करता हूं सबको ये क्वेश्चन क्लियर होगा और ये कंसेप्चुअल क्वेश्चन था DPP का, ठीक है। Let's move to another question. Question nine के बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर टेंथ पर। तो भैया टेंथ क्वेश्चन अब क्या कहता है, ध्यान से सुनेंगे। टेंथ क्वेश्चन क्या लपकता है। टेंथ क्वेश्चन ये कह रहा है कि टू लीटर्स अमोनिया है, टू लीटर अमोनिया का वॉल्यूम दिया हुआ है, 30 degree Celsius and 0.20 ATM pressure. अच्छा ठीक है, which is neutralized by 134 ml of a solution of H2SO4. Calculate normality of H2SO4. अच्छा, आपको normality निकालनी है H2SO4 की, बढ़िया बात है। और वो न्यूट्रलाइज हो रहा है 134 ml of solution of H2SO4 के साथ, तो हमें इसकी normality निकालनी है। एक बात तो क्लियर है कि अमोनिया के मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स कंप्लीटली अगर न्यूट्रलाइज कर पा रहे हैं जैसा वो बोल रहे हैं, तो फिर H2SO4 के मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स अमोनिया के मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स के बराबर होंगे। एक बात तो कंफर्म हो गई, अगर ये न्यूट्रलाइज कर रहे हैं तो मिलीग्राम, और मैं मिलीग्राम ले रहा हूं, कोई कंफ्यूजन तो नहीं है, या तुम चाहो तो अपन ग्राम इक्विवेलेंट्स भी ले सकते हैं, बस ग्राम इक्विवेलेंट्स में जो वॉल्यूम रखोगे वो लीटर में रखना पड़ेगा। अब यहां तुम्हारे पास ऑप्शन है, क्योंकि यहां अमोनिया टू लीटर दिया है और यहां H2SO4 ml में दिया है, तो कोई एक तो चेंज करना पड़ेगा। कंफ्यूजन ना हो तो अपन मिलीग्राम में ही चलते हैं जिसमें अपन चलते आ रहे हैं, ठीक है। तो अपन लपकते हैं यहां पर मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स, मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स किसका, of ammonia will be equal to milligram equivalents of किसका, H2SO4, क्योंकि कंप्लीटली न्यूट्रलाइज कर रहा है ना, कंप्लीटली न्यूट्रलाइज कर रहा है। मिलीग्राम ऑफ H2SO4 में normality इंटू वॉल्यूम आएगा, तो ये तो क्लियर है कि इसकी normality होगी H2SO4 की इंटू वॉल्यूम होगा जो कि 134 है, 134 है, और हमें वही normality चाहिए, वो जो NH2SO4 है वही रखना है। और यहां पर भी क्या होगा, इसकी normality होगी NH3 की इंटू वॉल्यूम होगा NH3 का, ठीक है। वॉल्यूम तो चलो दे रखा है टू लीटर्स, normality नहीं पता, निकाल लेंगे, कोई रॉकेट साइंस थोड़ी ना है। हाँ भाई, normality निकालनी है। ये जो इतना सारी चीजें आपको दे रखी हैं, टू लीटर ऑफ NH3, ये सब क्यों दे रखा है पता है? ताकि आप मोल्स निकाल सको। So considering Ammonia is ideal gas, considering ammonia NH3 as ideal gas, we apply PV equal to nRT. याद करो, पढ़ा है basic basic, PV equal to nRT, PV equal to nRT हम रख लेते हैं। सब कुछ दिया हुआ है, बस नम-, N जो होता है मोल्स वो नहीं दिए तो वो इससे निकल जाएंगे। कैसे? N will be equal to PV by RT। बोलेंगे प्रेशर कितना दिया हुआ है, प्रेशर 0.20 ATM, वॉल्यूम 2 लीटर्स, तो it has to be in 2 litres. R 0.0821, 0.0821, temperature दिया हुआ है 30 डिग्री, तो टेम्परेचर केल्विन में कन्वर्ट करते हैं तो केल्विन में क्या, क्या होगा, 30 प्लस 273, तो केल्विन में आ जाएगा 303 डिग्री, बल्कि 303 केल्विन, नॉट डिग्री, 303 केल्विन, तो इंटू 303। यहां से निकलेंगे मोल्स, यहां से निकलेंगे मोल्स। 0.20 इंटू 2 will be 0.40, ठीक है, 0.40 हो जाएगा। न्यू-, अ, डिनोमिनेटर पता कर लेते हैं, 0.0821, दिस इज 0.0821, ठीक है, आर इज 0.0821, तो 0.0821 इंटू 303, 24.87 आ रहा है, और 0.40 divided by this value 0.016 moles आ गए, 0.016 ये मोल्स आ गए, 0.016। These will be the moles of, these will be the moles of ammonia which is having 2 liter of volume at this temperature and this pressure. तो दो इस-, इतने मोल्स आ गए, ये मोल्स आ गए, ठीक है। अब जो मोल्स हैं उसको मिलीमोल्स में कन्वर्ट कर लेते हैं। सो दिस इंप्लाइज मिलीमोल्स कैसे निकलेंगे, कुछ नहीं, इनटू 1000, तो millimoles will be equal to 0.016 into 1000, तो आ गया आपका 16 मिलीमोल्स, 16 मिलीमोल्स, 16 आ जाएंगे ना, तो 16 मिलीमोल्स आ गए। अब एक बात कंफर्म है, जो मिलीमोल्स है अमोनिया के वो उसके मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स के इक्वल है। पूछो क्यों? क्योंकि milligram equivalents of ammonia मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स किसी का भी बल्कि कहना चाहिए बराबर होता है मिलीमोल्स इंटू एन फैक्टर का। यही फॉर्मूला पढ़ा है, millimoles into N factor. For ammonia N factor is 1, अभी देखा हमने पिछले क्वेश्चन में, अमोनिया के लिए भाई एन फैक्टर क्या है, एन फैक्टर 1 है, क्योंकि हमने कहा ना अमोनिया बेस है और कोई भी बेस इस केस में कितने प्रोटॉन एक्सेप्ट कर सकता है उस बेसिस पर एन फैक्टर आएगा। तो चूंकि ये एक ही प्रोटॉन एक्सेप्ट कर सकता है तो एन की वैल्यू 1 हो गई, एन की वैल्यू 1 हो गई, तो एन फैक्टर 1 हो गया। So this implies milligram equivalents of ammonia will be equal to millimoles, millimoles कितने निकले 16 into 1, which, which should be equal to milligram equivalents of H2SO4, ये लिखा हुआ है तुमने, तो it will be NH2SO4 into 134. तो यहां से this implies normality of H2SO4 will be equal to 16 into 1 upon 134. So this implies normality of H2SO4 will be equal to 16 upon 134. So 16 divided by 134, 0.11 normal solution. So this will become normality. So this will become normality. So according to the answer, 0.11 normal will be the correct answer. And since it's a subjective question, तो इसका आंसर हम यहां लिख देते हैं, answer is normality of H2SO4 is 0.11. 0.11. This will become the normality. तो ये normality आ गई किसकी, H2SO4 solution की। This is the answer. समझ आया कैसे किया क्वेश्चन को? क्लियर हो गया? सिंपल, देखो normality सबसे आसान है, बस मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स आपस में क्या करना है, सबके सेम करना है, सबके इक्वल करना है। एक बार मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स इक्वल हो जाएंगे पूरा खेल अपना कंप्लीट हो जाएगा। तो ये मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स जो हो गए वो सबके सेम हो गए, सबके इक्वल हो गए। ये क्लियर हो गया? एक बार इसका स्क्रीनशॉट लेंगे, पहले इस पार्ट का, फिर इस पार्ट का स्क्रीनशॉट लेंगे। यहां पर आपका आंसर है 0.11।
तो अब देखते हैं इलेवेंथ क्वेश्चन भैया normality का। तो normality का दसवें क्वेश्चन के बाद अब चालू करते हैं ग्यारहवां क्वेश्चन। ग्यारहवां क्वेश्चन क्या कहता है, ध्यान से सुनेंगे। Calculate normality of mixture obtained by mixing. देखो हमें normality निकालनी है जिसमें ये सारे पार्ट्स में इन इन चीजों को ऐड किया गया है, ये पेयर ऑफ सॉल्यूशंस ऐड किए गए। जैसे ए पार्ट में बोला गया 100 ml of 0.1 normal HCl 50 ml 0.25 normal NaOH के साथ मिलेगा। तो ये HCl solution है और ये NaOH solution है, मतलब कंफर्म है कि ये बेस है NaOH और ये एसिड है, ठीक है। तो देखने में तो ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लग रहा था, बट है ये सब्जेक्टिव, क्योंकि हर एक पार्ट में लिक्विड पेयर्स दिए हुए, सॉल्यूशन के पेयर दिए हुए हैं और हमें रिजल्टेंट normality निकालना है। तो एक बात तो कंफर्म है कि जब बेस और एसिड अगर आप मिक्स करोगे तो इनके मिली इक्विवेलेंट्स एक दूसरे को आपस में काटेंगे। काटेंगे बोले तो the milli equivalents will going to get cancelled because acid और बेस एक दूसरे को न्यूट्रलाइज करता है। So since acid and base will going to neutralize each other, so the milli equivalents will get cancelled. तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले इनके मिली इक्विवेलेंट्स निकाल लेते हैं। ए पार्ट में सबसे पहले हम लोग निकालते हैं मिली इक्विवेलेंट। और मिली इक्विवेलेंट्स क्यों निकाल रहे हैं, ग्राम इक्विवेलेंट्स क्यों नहीं निकाल रहे, मिली इक्विवेलेंट्स क्यों निकाल रहे हैं? क्योंकि वॉल्यूम हमें एमएल में दिया हुआ है। अगर वॉल्यूम लीटर में होता तो सीधा ग्राम इक्विवेलेंट निकाल लेते, तो यहां हमें एमएल में दिया हुआ है तो मिली इक्विवेलेंट्स निकलेंगे। तो मिली इक्विवेलेंट्स ऑफ HCl कैसे निकलेंगे? Normality of HCl into volume in ml, into volume in ml। तो normality कितनी दे रखी है HCl की, 0.1 इंटू हंड्रेड, तो 0.1 इंटू हंड्रेड, तो कितना आ गया, 10 आंसर आ गया यहां पर मिली इक्विवेलेंट्स ऑफ HCl का। In the same way we will calculate, in the same way we will calculate milli equivalents of sodium hydroxide, जो उसकी normality और उसके वॉल्यूम से आएगा। तो इसकी normality कितनी है, 0.25, 0.25 इंटू इसका वॉल्यूम कितना है 50, तो इंटू 50, तो क्या हो गया 0.25 इंटू 50 इज 50 का आधा 12.5, so it will become 12.5 milli equivalents. ठीक है, अब एक कंफर्म बात है कि HCl के मिली इक्विवेलेंट्स 10 है, जो कि कम है NaOH के मिली इक्विवेलेंट्स के सामने, क्योंकि मिली इक्विवेलेंट्स NaOH के कितने निकले 12.5, मतलब resultant solution will be basic in nature. Now resultant normality will be equal to N1, इसको अगर हम N1 V1 मान ले, यानी कि milli equivalents of base Milli equivalents of NaOH minus milli equivalents of HCl upon resultant volume. Resultant volume will be V1 plus V2, क्योंकि टोटल वॉल्यूम तो ऐड होकर ही बनेगा। तो resultant normality will be equal to milli equivalents of NaOH कितना है 12.5 माइनस इसका कितना है 10 अपॉन V1 plus V2, दोनों वॉल्यूम ऐड कर दो, 100 प्लस 150, 100 प्लस 50, तो ये 150 हो जाएगा, तो यहां हो जाएगा 2.5 डिवाइडेड बाय 150, 2.5 डिवाइडेड बाय 150, डेसिमल उचकाएंगे यहां से तो नीचे एक जीरो बढ़ेगा, तो 25 वन जा 25 6 टी, तो 1 by 60। So this is 1 by 60 will be the resultant normality. तो यहां पर जो रिजल्टेंट normality आ रही है वो आ रही है 1 बाय 60, 1 बाय 60। अब ये जो रिजल्टेंट normality है इसमें वॉल्यूम जो है वो किसमें रखा हुआ है, एमएल में चलेगा, क्योंकि एमएल में रखा हुआ है तो आप भी मिली इक्विवेलेंट्स निकाल रहे हो। तो एक्चुअली अगर ग्राम इक्विवेलेंट्स पर लीटर होता तो भी normality होती, या मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स पर मिलीलीटर होता तो भी normality होती। तो ये मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स पर मिलीलीटर है तो वन बाय सिक्सटी, तो ये आपकी रिजल्टेंट normality आ गई which is N R one by sixty. तो पहले वाले केस में resultant normality will come out to be one by sixty. आप इसको फ्रैक्शन में भी रख सकते हो और एल्स आप इसको डेसिमल में भी कैलकुलेट कर सकते हो। कंसेप्ट क्लियर हो गया कैसे ये चीज हुई है, milli equivalents of NaOH minus milli equivalents of HCl क्यों किए, क्योंकि ये ऑपोजिट नेचर के, और ऑपोजिट नेचर मतलब एसिड और बेस है, तो ये एक दूसरे को कैंसिल करेंगे, अल्टीमेटली 2.5 नेट रह जाएगा, जिसके हिसाब से हमने रिजल्टेंट मोलारिटी निकाल ली 1 बाय सिक्सटी। स्क्रीनशॉट लपक ले इसका, फिर अपन सीधा चलते हैं सेकंड वाले पार्ट पर जो कि होगा बी वाला पार्ट। तो बी वाले पार्ट को लपकेंगे, लेकिन पहले आप स्क्रीनशॉट लपकेंगे। चलें आगे, ये बी पार्ट हो गया, क्लियर हो गया। Let's move to the C part. C part क्या कह रहा है, 100 ml of 0.2 molar H2SO4। So C part क्या है, 100 ml of 0.2 molar H2SO4। C part 100 ml of 0.2 molar H2SO4 plus 100 ml of 0.2 molar NaOH, 100 ml of 0.2 molar NaOH, ठीक है, दोनों को ऐड करते नहीं, दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे इस बार, मतलब इसके मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स और इसके मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स आपस में माइनस होंगे क्योंकि एक एसिड है और एक बेस है। तो पहले निकालेंगे अपन किसका, मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स ऑफ या milli equivalents of H2SO4। बोले क्या निकलेगा, मोलैरिटी दी है तो मोलैरिटी में एन फैक्टर का मल्टीप्लाई और वॉल्यूम एमएल में मल्टीप्लाई कर दें। मोलैरिटी कितनी है, 0.2, एन फैक्टर सल्फ्यूरिक एसिड 2 क्योंकि दो H प्लस देगा, इंटू 100, तो ये हो जाता 20 into two that is 40 milli equivalents of H2SO4। यहां पर इसके निकालते हैं now, so milli equivalents of NaOH will be equal to कितना हो जाएगा मिली इक्विवेलेंट्स ऑफ NaOH, ये हो जाएगा 100 volume into molarity 0.2 into 1, so that comes out to be 20, तो इसका आंसर आ जाएगा 20। नाउ टोटल मिली इक्विवेलेंट्स क्या आ गए, टोटल मिली इक्विवेलेंट्स कितने आ गए इसमें अपन milli equivalents of H2SO4 minus NaOH करेंगे क्योंकि H2SO4 के ज्यादा है 40 और इसके 20 है, तो इसको ऐसे माइनस करेंगे, तो total milli equivalents will be equal to 40 minus 20 that is 20 milli equivalents बचेंगे, and total volume will be equal to, total volume कितना हो जाएगा, टोटल वॉल्यूम ऐड हो जाएगा, तो इसका वॉल्यूम कितना था 100 और उसका भी 100, तो 100 plus 100 that will become 200, तो it will be 200 ml, 200 ml. Resultant normality will be equal to total milli equivalents, total milli equivalents upon total volume, upon total volume. तो total milli equivalents is 20 upon total volume is 200, so that comes out to be 1 by 10. So it is 1 by 10 milli equivalents per ml.
पर ml। तो this is one by ten milli equivalents per ml और ये हमारा एकदम करेक्ट आंसर होगा। So this is one by ten milli equivalents per ml, this is absolutely correct answer. तो इसका आंसर आ गया वन बाई टेन, थर्ड वाले का वन बाई टेन। तो आंसर सारे एक साथ यहां पर लिख देते हैं। ये वन बाई सिक्सटी आ गया था, ये आ गया था one by four by fifteen, sorry four by fifteen, इसका आ गया वन बाई टेन। लास्ट वाला बचा हुआ है, बट पहले उसका स्क्रीनशॉट लेंगे। लास्ट वाले में तो सीधा दिया हुआ है one gram equivalent of NaOH, सीधा ये दिया हुआ है, और hundred M L of point one normal HCl, तो ये एक ग्राम इक्विवेलेंट है। इसको हम मिलीग्राम इक्विवेलेंट निकाल सकते हैं, बट इसका ग्राम रहने देंगे, इसको भी ग्राम में निकाल लेंगे फिर। तो वो करते हैं अपन, पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, थर्ड वाले का इसका स्क्रीनशॉट ले लो। ओके नाउ फोर्थ वाला स्टार्ट करते हैं। फोर्थ वाले का खेल देखते हैं क्या दिया हुआ है। सो फोर्थ मतलब डी, तो डी वाला देखते हैं क्या दिया हुआ है। वन ग्राम इक्विवेलेंट तो दिया था, one gram equivalent of NaOH दिया हुआ था। देख लेते एक बार, कंफर्म कर लेते हैं। One gram equivalent of NaOH दिया हुआ है, बिल्कुल सही है। Hundred ml of point one normal HCl, hundred ml of point one normal HCl, ठीक है। तो एक काम करते हैं, ये ग्राम इक्विवेलेंट है, इसके भी ग्राम इक्विवेलेंट निकालते हैं। ये तो वन दे रखा है ऑलरेडी, इसमें तो कुछ चेंजेस नहीं करने, इसमें निकालते हैं। तो इसके भी ग्राम इक्विवेलेंट निकालते हैं। तो कैसे निकलेंगे gram equivalent of HCl, of HCl कैसे निकलेंगे? Normality 0.1 into volume in litre होना चाहिए, तो लीटर में करने के लिए 100 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, तो ये आ जाएगा एक्चुअली 10 इंटू टेन की power minus three, so that implies ten की पावर माइनस टू, ये आ गया टेन की पावर माइनस टू। तो इसके ग्राम इक्विवेलेंट्स आ गए टेन की पावर माइनस टू और इसके वन ग्राम इक्विवेलेंट। अब ये चीज देखें कि टोटल ग्राम इक्विवेलेंट्स माइनस होंगे, क्योंकि ये NaOH और वो HCl है, ये NaOH और वो HCl है, तो टोटल मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स अगर निकालने हैं तो टोटल, बल्कि ग्राम इक्विवेलेंट्स निकालते हैं। टोटल ग्राम इक्विवेलेंट्स अगर निकालने हैं तो क्या होगा, वन में से टेन की पावर माइनस टू माइनस कर दोगे, टेन की पावर माइनस टू मतलब one by hundred, one by hundred मतलब जीरो पॉइंट जीरो वन, तो जीरो पॉइंट जीरो वन को माइनस कर दोगे तो you will get this as zero point nine nine, आपका ये जीरो पॉइंट नाइन नाइन निकलेगा, तो this will become zero point nine nine. और टोटल वॉल्यूम, टोटल वॉल्यूम कितना हो जाएगा? ओके, वन ग्राम इक्विवेलेंट में लाया हुआ है, ये तो एक लीटर है ही, वन ग्राम इक्विवेलेंट पर लीटर है ना, और वो सौ एम एल है, मतलब वो है one by ten litre, one by ten litre मतलब पॉइंट वन, तो total volume is one litre plus zero point one litre, तो that comes out to be one point one litre. अब resultant normality is equal to gram equivalents upon total volume which should be in litre. अब इस बार ये वॉल्यूम लीटर में होना चाहिए क्योंकि ऊपर मिलीग्राम नहीं है, ऊपर ग्राम इक्विवेलेंट्स है। तो कितना आ गया zero point nine nine upon one point one, तो zero point nine nine upon one point one, clear हो गया। तो point nine nine divided by one point one, solve कर लेते हैं इसको, जीरो पॉइंट नाइन, तो normality will be zero point nine, this time it will be gram equivalents per litre, तो point nine gram equivalents per litre हमारा ये डी वाले का आंसर है। तो डी वाले का answer is point nine gram equivalents per litre, ठीक है। तो ये चीज आ गई हमारे आंसर में और इस तरीके से ये आंसर आ जाएगा। क्लियर हो गया। तो ये पूरा Solution है और पूरा इलेवेंथ क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो गया, जिसके चार पार्ट थे और ये हमने चारों पार्ट पूरे कंप्लीट कर लिए। तो ये पूरे चार पार्ट हमारे कंप्लीट हो गए। स्क्रीनशॉट लेंगे फिर हम आगे चर्चा करेंगे। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या कहता है नेक्स्ट क्वेश्चन भाई। So eleventh question we are done with. Eleventh question का एक बार ये, ये वाला भी स्क्रीनशॉट ले लो, सबके आंसर सामने ही है। अगर आपने खुद से सॉल्व किया हो, आपने Solution की जरूरत नहीं पड़ी हो, तो फिर आप सीधे आंसर यहां से भी मैच कर सकते हो। स्क्रीनशॉट ले लें एक बार इसका।
ओके, सो क्लियर हो गया, this was the 11th question. अब चलते हैं अगले ट्वेल्थ क्वेश्चन की तरफ। Let's move to the twelfth question. Twelfth question देखते हैं भाई, ट्वेल्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है। ट्वेल्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है, ध्यान से सुनेंगे, रीडिंग करते हैं ट्वेल्थ क्वेश्चन की। ट्वेल्थ क्वेश्चन लपेट रहे हैं। What volume of water is required to make 0.20 normal solution from 1600 ml to 0.2050 normal solution? नहीं, what volume of water is required to make 0.20 normal solution from 1600 ml of two point, uh, 0.2050 normal solution, 0.2050 normal solution. आपके पास 1600 ml का 0.2050 नॉर्मल का सोल्यूशन है। अब कितना वॉल्यूम आपको और चाहिए ताकि 0.20 normality को इसको ले आओ? तो बहुत सिंपल है, आप इसको डाइल्यूट कर रहे हो, वाटर की रिक्वायरमेंट है, मतलब आप डाइल्यूट कर रहे हो, तो आपको पता होना चाहिए as per normality equation of dilution, normality equation of dilution में ग्राम इक्विवेलेंट सेम रहते हैं, या कह सकते हो मिलीग्राम इक्विवेलेंट सेम रहते हैं। तो milligram equivalents will remain the same. तो पहले N1 V1 milligram था, बाद में N2 V2 milligram था, लेकिन ये दोनों सेम रहेंगे, क्योंकि पानी मिलाने पर आप मिलीग्राम इक्विवेलेंट थोड़ी ना बदलोगे सल्यूट के। भैया सल्यूट का जो मिलीग्राम इक्विवेलेंट है वो तो वही रहेगा जो पहले था, क्योंकि आपने पानी मिलाया है, पानी सॉल्वेंट, सॉल्यूट में आपने कोई चेंजेस नहीं करे, तो सॉल्यूट जैसा था वैसा ही रहेगा, मतलब जितना था उतना ही रहेगा, मतलब जितने मिलीग्राम इक्विवेलेंट थे उतने ही रहेंगे। तो सिर्फ आपको normality इंटू वॉल्यूम करना है। अब यहां से बोले, पहली normality है 0.20, पहली normality है 0.20, वॉल्यूम हमें बताना है कितना होगा, तो V1 हम जो है वो, अ, बताएंगे फाइनल वॉल्यूम कितना होगा, इक्वल टू सेकंड कंडीशन में हमें normality दी हुई है 0.2050 और वॉल्यूम दिया हुआ है 1600 ml। और अगर ml में रख रहे हो तो इंश्योर करना कि यहां पर जो वॉल्यूम आपका निकलेगा आंसर में वो भी ml में निकलेगा, आपका जो वॉल्यूम आंसर में निकलेगा भाई वो भी ml में निकलेगा। अब यहां पर अपन क्या करते हैं, V1 निकाल लेते हैं जो कि ml में होगा। कैसे निकालेंगे, सिंपल मैथ्स लगेगी, 0.2050, 0.2050 into, into 1600 divided by 0.20। Clear? यहां से डेसिमल उचकाएंगे। अब ये डेसिमल उचका तो इंटू टेन की पावर फोर बढ़ गया, और ये डेसिमल उचका तो टेन की पावर टू यहां पर आ गया, टेन की पावर टू, ये दो जीरो, टेन की पावर फोर पूरा कैंसिल, क्या बचा two zero five zero into sixteen upon twenty, बल्कि इसको फोर बाय फाइव कर लेते हैं, फोर से कैंसिल आउट करते हैं, तो two zero five zero into four by five, तो बीस पचास, वैसे वो पांच से भी जाएगा, कर लें इसको सॉल्व, फाइव वन जा फाइव, फाइव फोर जा twenty, zero one zero, so this will become four zero one zero into four भी कर लेते हैं, तो फोर जीरो जा zero, four into one is four, four into zero is zero, four into four is sixteen, one six zero four zero M L आ गया हमारा आंसर। नहीं, ये one six zero four zero final volume है, इसमें वो पूछ रहे हैं कितना volume of water is required, मतलब कितना और ऐड करना पड़ेगा। तो पहले का वॉल्यूम कितना था सोलह सौ, और अब नया वॉल्यूम कितना है सोलह हजार चालीस एम एल, सोलह हजार चालीस एम एल ही है ना, four zero one zero, it will be four zero one zero into four times. हाँ नहीं, दिस इज बीस पचास, तो अच्छा फोर जीरो वन जीरो नहीं आएगा, फोर जीरो वन आएगा, it has to be four zero one, my mistake, कुछ यहाँ कैलकुलेशन में अपन ने गड़बड़ कर दी, ठीक है, एक डेसिमल प्लेस की गड़बड़ कर दी। तो फाइव से yes it will be get cancelled, तो फाइव फोर जा twenty four zero, and then we have this as fifty, तो फिफ्टी विल बी वन, तो four zero four hundred and ten, my mistake, चार सौ दस, तो चार सौ दस आएगा, तो इट विल बी चार सौ दस, तो this will be four hundred and ten M L, क्योंकि फोर हंड्रेड टेन इंटू फाइव करोगे तो two zero five zero you will get as answer. तो चार सौ दस इंटू चार करेंगे, अब करेंगे तो चार सौ चार बार करते तो सोलह सौ और दस चालीस, तो सोलह सौ चालीस एम एल। तो ये हमारा V2 आ रहा है, which is sorry V1 आ रहा है, विच इज दी वो वाला वॉल्यूम जिसको हमने अभी निकाला है, जिसको हमने कैलकुलेट करा। तो V1 आ गया कितना सोलह सौ चालीस एम एल। अब इसको कहां से उठाया था, सोलह सौ से उठाया था, तो सोलह सौ से सोलह सौ चालीस बनाया, तो कितना वॉल्यूम ऑफ वाटर ऐड किया होगा। Therefore volume of water be added be added is equal to V2 minus V1, और V2 minus V1 मतलब सोलह सौ चालीस माइनस सोलह सौ, तो कितना आ गया सोलह सौ चालीस माइनस सोलह सौ, मतलब V1 माइनस V2 कर लो, क्योंकि हमने पहले वाला बाद में ले लिया तो वो V1 हो गया और V2 आ, हमारा V1 हो गया, तो V1 V2 हो गया, V2 V1 हो गया, तो V1 माइनस V2 करोगे तो you will get forty M L as the answer. तो इसका जो आंसर आएगा वो आएगा फोर्टी एम एल।
तो ये हमारा आंसर आ गया कितना, 40 ml। क्लियर हो गया? सब्जेक्टिव क्वेश्चन था, so the answer will be 40 ml, ये इसका आंसर है। क्लियर हो गया? सिंपल क्वेश्चन था, N1 V1 equal to N2 V2 का कंसेप्ट लगाना था, हमको ये देखना था कि फाइनल वॉल्यूम कितना आएगा, यानी कि V2 निकालना था। यहां पर हमने वो कंडीशन में V1 लिया है, बात एक ही है, उससे फर्क नहीं पड़ता ज्यादा, लेकिन फिर हमको फाइनल वॉल्यूम निकालना है, तो हमने 1600 से चालू किया था, 1640 तक गए, मतलब 40 ml पानी और मिलाया, जिससे normality और क्या हो गई, कम हो गई, 0.2050 से 0.20 हो गई। तो 40 ml पानी मिलाने से normality कम होगी। और याद रखना, वॉल्यूम बढ़ाओगे अगर, सॉल्वेंट मिलाओगे अगर, तो normality घटेगी, कंसंट्रेशन घटेगा, क्योंकि डाइल्यूशन और कंसंट्रेशन इनवर्सली है। अगर पानी मिलाते हो मतलब आप डाइल्यूट कर रहे हो, डाइल्यूट कर रहे हो तो मतलब आप कंसंट्रेशन घटाओगे, कंसंट्रेशन कम होगा। क्लियर हो गई? स्क्रीनशॉट लेंगे, आगे फिर चर्चा करेंगे, अगले क्वेश्चन पर चलेंगे हम लोग यहां पर। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है देख लेते हैं इसको। अगला क्वेश्चन थर्टींथ क्वेश्चन क्या कहता है, ध्यान से सुनेंगे। थर्टींथ क्वेश्चन, तो क्वेश्चन थर्टीन क्या कह रहा है, the volume ratio of six normal and two normal HCl। जो वॉल्यूम रेशियो होगा किसका, सिक्स नॉर्मल और two normal HCl required to prepare hundred ml of five normal HCl is. आपको वॉल्यूम का आपस में रेशियो बताना है किसका, जिसको बनाने के लिए required to prepare hundred ml of point five normal और five normal HCl, not point five, five normal HCl। तो आपको six normal and two normal HCl का रेशियो बताना है, वॉल्यूम का रेशियो बताना है, जिससे आप 100 ml 5 नॉर्मल HCl बना सको। अल्टीमेटली आपको दो वॉल्यूम मिलाने हैं HCl के, एक सिक्स नॉर्मल वाला और एक टू नॉर्मल वाला, और जो रिजल्टेंट होना चाहिए उसका 100 ml 5 normality के साथ होना चाहिए। तो जो वॉल्यूम आप मिलाओगे वो क्या रेशियो में मिलाओगे, तो ठीक है अपन पता कर लेते हैं। देखो एक बात तो कंफर्म है, जो वॉल्यूम हमें मिलाने दोनों के, वो दोनों मिलकर आंसर 100 आना चाहिए, क्योंकि अल्टीमेटली फाइनल वॉल्यूम जो है वो 100 ml है। तो मतलब हमने शुरुआत के दोनों Solution HCl के, सिक्स नॉर्मल वाला और टू नॉर्मल वाला जो मिलाया होगा, इनका पूरा वॉल्यूम मिलकर 100 ml बना होगा, पूरा वॉल्यूम मिलकर 100 ml बना होगा। तो एक काम करते हैं, अजम्पशन चालू करते हैं। Let the volume for 6 normal HCl, 6 normal HCl वाले का बी एक्स और वो भी एमएल में, B X ML. Therefore volume for 2 normal HCl will be equal to 100 minus x ml, क्योंकि दोनों मिलकर 100 ml के होंगे। तो 6 नॉर्मल वाले का मैंने मान लिया वॉल्यूम एक्स एम एल है और 2 नॉर्मल वाले का मान लिया मैंने 100 माइनस एक्स है, और मुझे यही रेशियो चाहिए एक्स और 100 माइनस एक्स का, मुझे यही रेशियो चाहिए एक्स और 100 माइनस एक्स का, तो वो रेशियो भी मैं निकाल लूंगा। बट अभी ये चीज समझ में आई, मुझे ये रेशियो चाहिए दोनों का, ठीक है। अब देख लेते हैं। अब एक चीज और है कि टोटल जो वॉल्यूम ये जो होंगे ये ऐड होंगे क्योंकि दोनों है तो HCl के, और इक्वल टू इसके बराबर होंगे, मतलब इन दोनों को एडिशन करके जो ग्राम इक्विवेलेंट्स बनेगा वही ग्राम इक्विवेलेंट्स यहां पर आएगा फाइनल में। तो इसका मतलब क्या हो गया, यहां पर देखेंगे N1 V1 पहला वाला केस ये वाला, प्लस N2 V2 दूसरा वाला केस, बोले तो ये वाला, will be equal to final normality into volume N3 V3, ये वाला केस कर देते हैं सिंपल। तो normality 6 है, वॉल्यूम x लगा ml में, प्लस normality सेकंड वाले की 2 है, वॉल्यूम लगा 100 minus x equal to N two N three into V three hundred into five. So this implies 6x plus 200 minus 2x equal to 500. So this implies 6x minus 2x is 4x, 500, 200 वहां गया तो 300, सीधे मिल गई x की वैल्यू 300 by 4, 300 by 4, 150 by 2, 150 by 2 is 75 ml। मतलब ये आंसर आ गया हमारा 75 ml। तो मतलब इसका जो वॉल्यूम हो गया वो हो गया 75 ml। तो फिर इसका वॉल्यूम कितना हो गया 100 minus 75, that means it will become 25 ml। और रेशियो निकालना है 6 normality is to 2 normality का, तो हमें रेशियो निकालना है, रेशियो ऑफ वॉल्यूम आ जाएगा यहां पर। So ratio of volume Ratio of volumes will be equal to 75 upon इसका वाला है 25, तो ratio upon volume is 75 by 25, that is the ratio will be three is to one. अगर 6 नॉर्मल इज टू 2 नॉर्मल निकाल रहे हो तो it has to be three is to one, hundred percent A option correct होगा। क्लियर हो गया? तो सिंपल क्वेश्चन था ये भी, कोई रॉकेट साइंस नहीं था। बस इसमें कंसेप्ट क्या था कि हमें एक अजम्पशन करना था कि मान लेते हैं 6 नॉर्मल का वॉल्यूम x है, तो 2 नॉर्मल वाले का वॉल्यूम क्या हो जाएगा, 100 माइनस एक्स। फिर हमने वही कंसेप्ट लगा दिया क्योंकि HCl HCl है, दोनों ऐड होंगे और फाइनल ग्राम इक्विवेलेंट्स उतने ही आएंगे जितने उनने बोल रखे हैं, 100 ml और 5 नॉर्मल को मल्टीप्लाई करके तो 500 आएगा, तो 500 ग्राम इक्विवेलेंट्स आएंगे, मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स बोलने चाहिए, तो 500 मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स आएंगे। वहां से हमारी एक लीनियर इक्वेशन बन गई जो वन वेरिएबल में थी, और वन वेरिएबल में सिंपल एक्स की वैल्यू निकल जाएगी and will get this as final answer. संपट पड़ गई क्या बात पूरी तरीके से, स्क्रीनशॉट लेंगे। यहां पर हमारा थर्टींथ क्वेश्चन कंप्लीट होता है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, बट पहले आप इस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट लेंगे। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, चलें। Now next question is fourteenth question. तो क्या कह रहा है फोर्टींथ क्वेश्चन? फोर्टींथ क्वेश्चन पर आप थोड़ी चर्चा करते हैं। The normality of point three molar phosphorus acid is, Lallu question है। normality of point three molar, आपको पता है मोलारिटी और normality का relation, normality is equal to molarity into N factor. N factor बोले तो वैलेंसी फैक्टर, तो सीधा उठाकर मल्टीप्लाई कर दो आपको normality मिलेगी। तो मोलारिटी कितनी दी है, 0.3। अब एन फैक्टर वैलेंसी फैक्टर कौन सा एसिड है, फॉस्फोरस, पता होना चाहिए भाई, phosphorus acid is H3PO3। और H3PO3 का अगर स्ट्रक्चर बनाए तो ये रहा फॉस्फोरस, ये रहा डबल बॉन्ड O, ये रहा एक OH, ये रहा एक OH और ये रहा एक H। कितने हाइड्रोजन है जो ऑक्सीजन से बॉन्डेड है यहां पर? कितने हाइड्रोजन आपको दिख रहे हैं जो यहां पर ऑक्सीजन से बॉन्डेड है? ये एक H प्लस दिख रहा है और ये एक H प्लस दिख रहा है। ये हाइड्रोजन नहीं जाएगा H प्लस में क्योंकि ये तो फॉस्फोरस से बॉन्डेड है। इलेक्ट्रोनेगेटिव से जो बॉन्डेड होगा हाइड्रोजन वही रिलीज होगा, तो ये H प्लस और ये H प्लस रिलीज होगा। कितने H प्लस रिप्लेसेबल है? दो, मतलब बेसिसिटी क्या है? 2, और बेसिसिटी जितनी होती है उतना ही एन फैक्टर होता है, बेसिसिटी जितनी होती है उतना ही एन फैक्टर होता है। तो इस केस में एन फैक्टर विल बी 2, तो इट विल बी इंटू 2। तो normality is equal to 0.6 gram equivalents per litre और milligram equivalents per millilitre. Option D बिल्कुल करेक्ट है, कोई रॉकेट साइंस नहीं था इसमें, तो ये तो सिंपल क्वेश्चन था, तो ये हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, तो दिस इज पॉइंट सिक्स बिल्कुल करेक्ट आंसर हमारा होगा। क्लियर हो गया? फोर्टीन क्वेश्चन का डी ऑप्शन बेसिक चीज थी, बेसिक फंडा था। स्क्रीनशॉट लेते हैं, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। तो फोर्टीन क्वेश्चन सबसे इजी क्वेश्चन था। Let's move to another question, चलते हैं फिफ्टींथ क्वेश्चन पर। फिफ्टींथ क्वेश्चन देख लेते हैं भाई। Calculate the volume of water to be added to a 100 ml of 5 normal solution to make it 0.01 normal. पहले वाले क्वेश्चन की तरह ही है, पिछले के पिछला वाला जो क्वेश्चन किया था। कुछ नहीं करना, milligram equivalents, normality equation of dilution लगाना है, क्योंकि हमें पता है जब भी आप normality इक्वेशन ऑफ डाइल्यूशन लगाओगे तो इसका मतलब आप सोल्यूशन को डाइल्यूट कर रहे हो, लेकिन उस दौरान ग्राम इक्विवेलेंट्स चेंज नहीं कर रहे हो। So this will become normality equation for dilution, normality equation for dilution. तो इस समय आप क्या है, normality चेंज नहीं कर रहे हो। So this implies normality equation for dilution क्या है, N1 V1 equal to N2 V2। तो इनिशियल normality कितनी है, 5 नॉर्मल, जिसमें सॉल्यूशन का वॉल्यूम कितना है 100। इस समय वॉल्यूम ml में तो मिलीग्राम इक्विवेलेंट सब निकाल रहे हैं। इक्वल टू normality सेकंड कितनी है 0.01, फाइनल वॉल्यूम नहीं पता, let it to be V2, तो let it be V2। तो V2 कितना आ गया, 5 into hundred upon zero point zero one, so that comes out to be 50,000 ml. This comes out to be 50,000 ml. To calculate the volume of water to be added uh, to make it 0.01 normal, तो 50,000 ml आपको वॉल्यूम टोटल चाहिए, फाइनल वॉल्यूम जो इतना है। तो कितना वाटर ऐड करना पड़ेगा, तो volume of water to be added is final volume minus initial volume. तो therefore volume of water to be added, volume of water to be added, कितना वॉल्यूम ऐड करेंगे हम वाटर का, V2 minus V1। V2 कितना है 50,000 ml, जिसमें से 100 ml हम माइनस कर देंगे, तो 100 ml हम माइनस कर देंगे तो कितना ml बचेगा, 49,900 ml ऑफ वाटर। तो इतना पानी आपको चाहिए अगर normality 5 normality से 0.01 बनानी है, तो बहुत कम बनानी है ना, इसलिए पानी बहुत ज्यादा चले डालना पड़ेगा। 5 normality से 0.01 normality, बहुत ही कम normality करनी है, इसलिए वॉल्यूम ऑफ वाटर बहुत ज्यादा लगेगा इतना कंसंट्रेशन कम करने के लिए। ये देखो ना कितना कंसंट्रेशन कम कर रहे हो, 5 से सीधा 0.1, 0.01 बल्कि, तो बहुत ज्यादा पानी आपको लगेगा, तो इतना लगेगा 49,900 ml। क्लियर हो गया? सो 15 क्वेश्चन का ये सटीक आंसर था। Let's move to the 16 question, but पहले आप स्क्रीनशॉट लेंगे इसका।
तो क्लियर हुआ फिफ्टींथ क्वेश्चन? लल्लू क्वेश्चन था, कोई भी ऐसी कुछ चीज नहीं थी जो टफ लगे, सारी चीजें अपन ने कंसेप्ट अच्छे से पढ़ा है, पूरी थ्योरी normality की अच्छे से पढ़ी है, उसी पर बेस्ड ये क्वेश्चन था। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, क्वेश्चन नंबर 16 क्या कह रहा है इस पर बात कर लेते हैं। The formula weight of an acid is 82.0, ठीक है, यहां पर फुल स्टॉप है, फिर उसके बाद 82.0 मतलब फॉर्मूला वेट क्या होता है, कोई भी एसिड के फॉर्मूले से जो वेट आपको सामने दिख रहा है, जिस फॉर्मूले से वो किसी भी रिएक्शन में रिएक्ट हो रहा है, वो उसका फॉर्मूला वेट होता है। और फॉर्मूला वेट से आप कह सकते हो, यहां से आप इक्विवेलेंट मास निकाल सकते हो, मतलब ये एक्चुअली इक्विवेलेंट मास निकल जाएगा। कैसे निकलेगा equivalent mass? It is equal to 82.0, 82.0, ठीक है। तो ये बेसिकली गिवन मास, normality क्या होती है, ग्राम इक्विवेलेंट्स अपॉन वॉल्यूम, और ग्राम इक्विवेलेंट्स में क्या होता है, मोलार मास, ग्राम इक्विवेलेंट्स क्या होता है, given mass upon equivalent mass. तो यहां पर हम इक्विवेलेंट मास लिखते हैं molar mass upon n factor, ठीक है ना। तो बेसिकली ये इक्वल फॉर्मूला वेट से एसिड से molar mass upon n factor हो जाएगा, तो यहां से इक्विवेलेंट मास आएगा, ये मोलार मास हो गया 82 अपॉन एन फैक्टर, तो ये एन फैक्टर इक्विवेलेंट मास हो जाएगा, ठीक है। एन फैक्टर हमें दिया नहीं है ना, क्योंकि मैं एसिड नहीं बताया कौन सा है, तो ये 82.0 will be the equivalent mass, 82.0 by n will be the equivalent mass, और 82.0 फॉर्मूला मास बनेगा, क्योंकि फॉर्मूले से जो मास आ रहा है वो फॉर्मूला मास हो गया, तो formula mass upon n factor करोगे आपको इक्विवेलेंट मास मिलेगा। और आगे क्वेश्चन पढ़ते हैं, आगे क्या कहा है, 100 centimetre cube of a solution of this acid contains 39.0 gram of the acid per litre, ठीक है, containing 39.0 gram of the acid per liter were completely neutralized by 95 centimeter cube of aqueous NaOH containing 40 gram of NaOH per liter. अच्छा, ये जो एसिड है जिसका फॉर्मूला वेट 82 दे रखा है, जिसका इक्विवेलेंट मास आपने निकाल लिया 82 बाय एन फैक्टर करके, उसका 100 ml, उस Solution का 100 ml जिसमें 39 ग्राम एसिड पर लीटर है, इस स्ट्रेंथ से है, जो कि कंप्लीटली न्यूट्रलाइज कर लेता है 95 ml NaOH के Solution का, जिसकी स्ट्रेंथ 40 ग्राम पर लीटर है। तो आपको बताना है what is the basicity of the acid. ये जो एन फैक्टर है ना, ये बताना, ये बताना, ये बेसिसिटी है। एक बात कंफर्म कर लो कि अगर तुम कह रहे हो acid is getting completely neutralised by NaOH, तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब एक ही चीज हुई कि भैया मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स या कह लो milli equivalents of this acid will be equal to milli equivalents of base.
Milli equivalents of this base. Of base मतलब कौन सा बेस है? NaOH, तो ऑफ NaOH। मिली इक्विवेलेंट्स बोले तो normality इनटू वॉल्यूम ml में एसिड की equal to normality into volume ml में NaOH की। कर लेते हैं दोनों इक्वल, कर लेते हैं दोनों इक्वल, ठीक है। चलो normality ऑफ एसिड पहले बताएंगे। Normality of acid, moles of acid, sorry gram equivalents of acid upon volume, and gram equivalent is given mass upon equivalent mass. तो normality ऑफ एन एसिड क्या आ गई? गिवन मास, क्वेश्चन में गिवन मास कितना है? फॉर्मूला वेट तो दिया हुआ है, गिवन मास हमें गिवन मास अपॉन मोलार, तो गिवन मास इज WB दिया है क्या? इट ओके, कंटेनिंग 39 ग्राम दिया हुआ है ना, containing 39 gram of the acid per litre. तो अगर एक लीटर Solution है तो उसमें 39 ग्राम एसिड है, तो हमारे पास 39 ग्राम है acid upon given mass upon, this is given mass upon equivalent mass, so that will become gram equivalents. Given mass upon equivalent mass. What is equivalent mass? 82 by n into कितने लीटर में है? एक लीटर में है, तो यहां हम ml में रख रहे हैं सारी चीजें। Okay, so this is 1000 upon 1000, वैसे तो एक लीटर में तो ये कैंसिल हो जाता, वन ही आ जाएगा, into now the volume in ml, जो एसिड का वॉल्यूम है वो है 100, ये 100 दे रखा है, तो इंटू 100 इक्वल्स टू, अब सब कुछ ये चीज बेस के लिए, बेस के लिए क्या है? NaOH है हमारे पास, तो NaOH का वेट कितना है? normality निकालेंगे तो given weight upon equivalent mass, given mass upon equivalent mass will be gram equivalents. तो इक्विवेलेंट मास कैसे निकलेगा? NaOH का equivalent mass molar mass upon n factor, और मोलार मास NaOH का 40 होगा, n फैक्टर 1 होगा, तो डिवाइड बाय n फैक्टर भी करोगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो ये 40 बाय 1 यानी कि 40 होगा, इनटू ये भी एक लीटर है तो 1000 बाय 1000, और इसका वॉल्यूम कितना दिया हुआ है? 95 सेंटीमीटर क्यूब इंटू 95। बस यहां पर सारी चीजें नोन है सिवाय n को छोड़कर, तो n निकल जाएगा, n निकल जाएगा। तो यहां पर क्या करते हैं, n को ऊपर ले जाते हैं, तो दिस इंप्लाइज 39 बाय 82 इंटू, ये कट गया पूरा, into 100 into n equal to, ये कट गया पूरा, ये कट गया पूरा, इक्वल टू सिर्फ 95 बचा यहां पर।
N will be equal to 95 into 82 upon 39 into 100, 39 into 100। Solve कर ले अब इसको, n की वैल्यू आ जाएगी सीधा 95 अपॉन 39। ये सिंप्लीफाई होता है क्या? नहीं होता, 2.43 आएगा, ठीक है, इंटू 0.82, तो इसको सिंप्लीफाई करेंगे 1.99। Okay okay okay, 1.99 is approximately equal to 2, so n factor comes out to be 2, which is known as the basicity of acid, क्योंकि यहां हमने n factor क्या माना था, बेसिसिटी ऑफ एसिड, तो this is basicity of acid, और बेसिसिटी ऑफ एसिड कितनी आ रही है as per our calculation, that is 2, 1.99 आ रही है, but that is close enough to 2, तो ये हमारा फाइनल आंसर हो गया, दिस इज 2। तो 1.99 क्योंकि बेसिसिटी नहीं हो सकती, क्योंकि किसी भी एसिड की जो बेसिसिटी होती है वो उसके अंदर कितने H प्लस निकाल रहा है वो होता है। अब 1.99 H प्लस कैसे निकालेगा, वो दो निकालेगा ना, एक मॉलिक्यूल में से दो H प्लस निकलेंगे ना, तो 1.99 is close enough to 2, so this will become, answer is coming out to be 2, that is known as its basicity. तो ये बेसिसिटी हो गई, तो आंसर इसका कितना आ गया, basicity of the acid, basicity of acid will come out to be 2। तो ये बेसिसिटी आ गई एसिड की जो कि 2 आ जाएगी। क्लियर हो गया, पूरा पार्ट क्लियर हो गया। This is the sixteenth question. Screenshot लेंगे, अगले क्वेश्चन पे चलेंगे, स्क्रीनशॉट लेंगे। सेवनटीन क्वेश्चन पर आते हैं students. Next question will be seventeenth question, ठीक है। सेवनटीन क्वेश्चन क्या कह रहा है, पढ़ लेते हैं एक बार। What volume at NTP of ammonia gas will be required to be passed into 30 ml H2SO4 solution to bring down the acid normality point? Repeated question है, ठीक है, ये ऑलरेडी हम कर चुके हैं, रिपीटेड क्वेश्चन है, इसको ऑलरेडी हम सॉल्व कर चुके हैं, फिफ्थ या सिक्स्थ पर एक गलती से टाइप हो गया होगा, बट ये रिपीट हुआ है। इसमें हम लोग ग्राम इक्विवेलेंट्स निकाल लेंगे, फिर वो H2SO4 से पास करेंगे तो जितने H2SO4 NH3 ने एब्जॉर्ब कर लिए उतने लॉस हुए होंगे। थर्टी माइनस ट्वेंटी फोर कुछ आ रहा था छह मिलीमोल्स, तो वही सारी चीजें आएंगी, वही सारी चीजें आएंगी, रिपीटेड है एग्जैक्टली, डेटा भी सेम है, इसलिए मैं नहीं करा रहा हूं, लेकिन ये पहले आप देखोगे एक बार क्वेश्चन, तो हम इसको कर चुके हैं। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर एटीन्थ पर। तो will move to the eighteenth question now. Eighteenth question दमदार लग रहा है, एटीन्थ क्वेश्चन को रीड करते हैं। क्या कहता है eighteenth question? Density of a solution containing 13% by mass of sulphuric acid is 1.09 gram per ml. Okay, mass percentage of sulphuric acid, is equal to कितना है, one point zero, sorry thirteen percent, thirteen percent. और डेंसिटी कितनी है Solution की, डेंसिटी ऑफ Solution कितना है, 1.09 ग्राम पर एमएल, ये डेंसिटी है। मोलारिटी और normality दोनों निकालनी है। Okay, volume of 100 gram of the solution, hint दे दिए, basically this is not solution, hint दे दिए volume of 100 gram of the solution. उसको मान लेना है कि पहले हमें वॉल्यूम निकालना पड़ेगा 100 ग्राम Solution का, तो पहले अपन देख लेते हैं कि डेंसिटी से अपन क्या बता सकते हैं। मास परसेंट H2SO4 का 13% है, इसका मतलब क्या हुआ, मास परसेंटेज का मतलब क्या हुआ, इफ या let the mass of solution be, let the mass of solution be 100 gram, हम 100 ग्राम मान लेते हैं Solution का मास। देयरफॉर क्योंकि मास परसेंट 13 है तो H2SO4 का मास कितना हो गया, therefore mass of H2SO4 be will be equal to 13 gram. तो H2SO4 का मास कितना हो जाएगा, 13 ग्राम हो जाएगा। तो this will be mass of H2SO4 13 gram. अब पहले हम खेल करते हैं मोलारिटी का, क्योंकि हमसे दोनों चीज पूछी गई है, normality भी और मोलारिटी भी। लेकिन हमें पता है अगर मोलारिटी हम निकाल लेते हैं जो कि ज्यादा आसानी से निकल जाएगी, तो बाद में उस मोलारिटी में क्या कर देंगे, एन फैक्टर का मल्टीप्लाई। और चूंकि सल्फ्यूरिक एसिड है तो क्लियर है एन फैक्टर उसकी बेसिसिटी होती है जो कि 2 होता है, तो मोलारिटी में एन की वैल्यू मल्टीप्लाई कर देंगे, normality आ जाएगी। तो भैया अपन सारा खेल किसके लिए कर रहे हैं, अपन करेंगे मोलारिटी को निकालने के लिए। तो मोलारिटी को निकालते हैं अपन, तो मोलारिटी को निकालने के लिए सारा खेल कर रहे हैं, ठीक है। तो मोलारिटी सीधा फॉर्मूला रखते हैं, molarity is equal to given mass of solute जो कि सल्फ्यूरिक एसिड है अपॉन सल्फ्यूरिक एसिड का मोलार मास जो कि 98 होता है, याद होना चाहिए अब तो, इनटू वॉल्यूम किसमें, मिलीलीटर में तो 1000 और वॉल्यूम इन एमएल। तो वॉल्यूम इन एमएल निकाल लेते हैं, ज्यादा कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि हमको डेंसिटी दी हुई है। तो पहले वॉल्यूम यहां पर निकाल कर रख दो, वॉल्यूम यहां निकाल कर रख दो। तो volume of solution will be equal to, volume of solution will be equal to density, sorry mass by density. Volume कैसे निकलेगा, mass by density, because density is equal to mass by volume. तो volume is equal to mass by density. Mass कितना है, हमने मान लिया है 100 और डेंसिटी इज 1.09, 1.09, तो 100 divided by 1.09, so we have this as 100 divided by 1.09, कितना आ गया 91.74। तो 91.74 और ये ml में आएगा क्योंकि डेंसिटी ग्राम पर ml में दी हुई है। तो वॉल्यूम आ गया हमारा कितना 91.74 ml, मिलीलीटर में आ गया। रख देते, रख देते हैं यहां पर। गिवन मास कितना है 13, H2SO4 का मोलार मास 98, H2SO4 का मोलार मास 98, हाइड्रोजन का 2, सल्फर का 32, 34 और ऑक्सीजन का 64, 16, क्योंकि चार बार करना पड़ेगा, चार एटम है ना ऑक्सीजन के, तो 64, 64 प्लस 34 98 into 1000 upon volume 91.74, so that comes out to be 13 divided by 98, कितना आ गया 0.132 into 1000 divided by 91.74, okay 1.44, तो 1.44 will be molarity which is called as moles per liter, तो 1.44 moles per liter molarity आ गई। अब क्या करें, अब क्या करें, ये मोलारिटी आ गई। normality के लिए मोलारिटी में एन फैक्टर का मल्टीप्लाई करते हैं, तो मोलारिटी कितनी है 1.44 into n factor is 2, because we know n is 2 for H2SO4, क्योंकि दो H प्लस रिलीज करेगा वो, तो normality equal to 2.88 gram equivalents per litre, so this is 2.88 gram equivalents per litre. तो इसकी मोलारिटी आ गई 1.44 और normality आ गई 2.88 ग्राम इक्विवेलेंट्स पर लीटर। क्लियर हो गया? So this was your 18th question. यहां पर हमारा कंप्लीट होता है कौन सा 18th question. Let's move to the 19th question now, but पहले इसका स्क्रीनशॉट लेंगे, पूरे का स्क्रीनशॉट लेंगे, फिर आगे बात करेंगे। Okay, let's move to the 19th question. 19th question पर चलते हैं। क्लियर हो गया था 18 क्वेश्चन, कोई डाउट नहीं था उसमें, सिंपल था, सिंपल टर्म्स पे चल रही है normality. Now next is calculate the concentration, calculate the concentration of NaOH solution in gram per ml. अच्छा, स्ट्रेंथ निकालनी है gram per ml, which has the same normality as that of a solution of HCl of concentration 0.04 gram per ml.
ठीक है, आपको कंसंट्रेशन निकालना है NaOH का ग्राम पर ml में, which has the same normality as that of a solution of HCl of concentration of 0.04 gram per ml। ठीक है ना, मतलब HCl के 0.04 ग्राम ml की स्ट्रेंथ की जो normality है वही NaOH की normality है। तो पहले एक काम करते हैं, normality ऑफ HCl पता कर लेते हैं। तो normality ऑफ HCl कैसे निकलेगी? normality HCl की ग्राम स्ट्रेंथ के हिसाब से, स्ट्रेंथ के हिसाब से। तो स्ट्रेंथ के हिसाब से क्या बनती है, पहले तुम स्ट्रेंथ समझो। जैसे वो कह रहे हैं 0.04 ग्राम पर एमएल है, इसका मतलब क्या है अपने आप में? इसके मतलब में इसके सारे आंसर छुपे हुए हैं कि अगर एक एमएल Solution है, एक एमएल Solution है तो उसमें 0.04 ग्राम ये चीज मिली हुई है। कौन सी चीज? HCl, 0.04 ग्राम HCl, क्योंकि it's a solution of HCl। तो मतलब अगर एक ml Solution है तो उसमें 0.04 ग्राम HCl मिला हुआ है। तो हमारे पास वॉल्यूम सीधा दे दिया उनने एक ml, हमें सीधा मिल गया 0.04 ग्राम HCl का मास, तो हमें HCl का 0.04 ग्राम का भी मास मिल गया। तो अब बचा क्या? कुछ नहीं। normality निकाल लेते हैं। Normality of HCl is given mass of HCl upon molar mass of HCl into क्या करें, 1000, क्योंकि वॉल्यूम ml में रखने वाले हैं, इंटू एन फैक्टर HCl का जो कि 1 होता है, क्योंकि HCl का जो H प्लस आयन है वो प्लस वन, तो एन फैक्टर यहां से 1 हो जाएगा। रख लेते हैं वेट ऑफ HCl कितना है, 0.04 upon molar mass of HCl, मतलब मोलारिटी ऑफ HCl कितनी होती है, 36.5, molar mass, sorry not molarity, molar mass of HCl। कैसे? हाइड्रोक्लोरिक एसिड इसका 1 होता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड का 1 और क्लोरीन का 35.5, 36.5 हो गया टोटल। तो 0.04 अपॉन 36.5 into 1000 upon volume in ml कितना है, 1 इंटू एन फैक्टर, तो एन फैक्टर भी 1 है। ठीक है, तो normality कितनी आ गई इसकी, तो normality will come out to be 0.04 upon 36.5। अच्छा, 0.04 को 1000 से मल्टीप्लाई करेंगे तो you will get 40 upon 36.5, तो 40 डिवाइडेड बाय 36.5, 1.09। और इतनी normality चाहिए NaOH की भी, लेकिन उसकी स्ट्रेंथ बतानी है, बता देते। So now normality of NaOH will be equal to weight of NaOH वेट ऑफ NaOH और upon equivalent mass of NaOH। अब इक्विवेलेंट मास ऑफ NaOH क्या होगा? Molar mass of NaOH, molar mass of NaOH upon N factor, तो मल्टीप्लाई होगा तो एन फैक्टर में मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है। वैसे मैं बता दूं NaOH का एन फैक्टर 1 होता है तो मोलार मास और इक्विवेलेंट मास सेम ही रहेगा। जैसे HCl का भी सेम था ना, एन फैक्टर 1 हो गया था आखिरी में, तो वहां पर 1 ही, जिसका एन फैक्टर 1 होता है उसकी मोलारिटी normality सेम आती है, इक्विवेलेंट मास मोलार मास सेम आता है, सारी चीजें सेम रहती है, क्योंकि एन फैक्टर ही मेन normality और मोलारिटी के बीच का अंतर पैदा करता है। तो यहां पर 1 है तो कोई अंतर आएगा ही नहीं। तो molar mass NaOH into N factor into N factor 1 लिख देंगे। वॉल्यूम कितना है? हाँ, वॉल्यूम विल बी सेम, तो which has the same strength, तो सेम स्ट्रेंथ मतलब 1000 वॉल्यूम होगा, और इन VML, तो VML पर ML हमें लेना है ना यहां पर भी, तो 1000 ग्राम पर ML में लेना है, तो it has to be in gram per ML, तो एक ML में होगा तो दिस इज 1 इंटू 1 ML में होगा ना, स्ट्रेंथ पता करनी है gram per ML into N factor, तो N factor is also 1 रख देते सारी चीजें। normality कितनी है 1.09, वेट NaOH का नहीं पता, वही निकालना है, पर ML कितना वेट होगा। मोलार मास NaOH का 40 है, इंटू 1000 इंटू 1, ठीक है, तो कोई अंतर ज्यादा खास पड़ेगा नहीं। यहां पर क्या हो गया अपना वेट ऑफ NaOH, तो weight of NaOH will be equal to 1.09 into 40 upon 1.09 into 40 upon 1000, तो weight of NaOH will be equal to 1.09 into 40, 1.09 into 40, 1.09 into 40 will be equal to 43.6 upon 1000, तो 43.6 upon 1000, so this comes out to be 0.043 gram। तो ये मास आ गया 0.043 ग्राम पर ml, तो कितना वेट आएगा 0.043 ग्राम पर ml। This will be the correct answer. तो एक ml में हमें इतना वेट चाहिए NaOH का, जिसकी normality वही आएगी जो 0.04 ग्राम पर ml HCl की आई है, उसी normality, उतनी normality ही आएगी हमारी NaOH की अगर 0.043 ग्राम एक ml में मिलाया जाए। तो आंसर इज 0.043 ग्राम पर ml, पर ml। ये हमारा फाइनल आंसर आएगा 0.043 ग्राम पर ml, क्योंकि हमने वॉल्यूम एक ml रखा था, ये एक ml था, ये एक ml था, तो मतलब पर ml इतना वेट चाहिए, तो वेट जो आ रहा है वो पर ml ही आ रहा है, जिसकी normality वही आएगी जो हमारे HCl की normality आई है। और HCl की normality पहले हमने निकाली, कितनी आएगी 1.09 मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स पर ml, ठीक है। तो ये हमारा कौन सा क्वेश्चन हो गया, नाइनटीन्थ क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। नाइनटीन्थ क्वेश्चन पूरी तरीके से कंप्लीट हो गया है। Will move to the last question, twentieth question, but एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लें आप।
ओके, चलते हैं हम ट्वेंटिएथ क्वेश्चन पर। बीसवां क्वेश्चन देखते हैं क्या कहता है बीसवां क्वेश्चन यहां पर। तो let's move to the twentieth question, last question of this DPP. One litre pond water contains, एक लीटर पॉन्ड वाटर में 20 मिलीग्राम कैल्शियम प्लस टू का आयन है। ओके, एक लीटर पॉन्ड वाटर है, पॉन्ड में पानी है, तो उसमें 20 मिलीग्राम कैल्शियम टू प्लस होता है और 12 मिलीग्राम Mg two plus ions होते हैं। 12 मिलीग्राम Mg two plus के आयंस होते हैं, ठीक है। What is the volume of a two normal Na2CO3 solution required to soften 5000 liter of pond water? आपको कितना वॉल्यूम दो नॉर्मल Na2CO3 solution का चाहिए जो 5000 लीटर पॉन्ड वाटर को सॉफ्ट कर सके? तो एक बात कंफर्म करें, Na2CO3 जो है वो सॉफ्टनिंग रिएजेंट है। ये क्या है हमारा? सॉफ्टनिंग रिएजेंट है। What does that mean? It's a softening agent, मतलब ये पानी की हार्डनेस को खत्म करता है। और पानी की हार्डनेस किसकी वजह से? पानी की हार्डनेस है कैल्शियम प्लस टू और मैग्नीशियम प्लस टू के आयन की वजह से। जो वाटर की हार्डनेस है वो किस वजह से आती है? कैल्शियम प्लस टू आयन और मैग्नीशियम प्लस टू आयन की वजह से। ये दोनों आयन पानी में हार्डनेस लेकर आते हैं, तो वो हार्डनेस को रिमूव Na2CO3 करता है। तो एक बात कंफर्म हो गई, अगर Na2CO3 उसके हार्डनेस को रिमूव करेगा कंप्लीटली तो हम कह सकते हैं ग्राम इक्विवेलेंट्स और we can say milligram equivalents, जिसको हम मिली इक्विवेलेंट्स कहते हैं। मिली इक्विवेलेंट्स ऑफ किसके? Calcium plus two plus milli equivalents of किसके? Mg plus two के, plus milli equivalents of Mg plus two will be equal to milli equivalents of, will be equal to milli equivalents of Na2CO3। इसके मिली इक्विवेलेंट्स के इक्वल होगा। किसके? Na2CO3 के मिली इक्विवेलेंट्स के इक्वल होगा, क्योंकि ये दोनों की वजह से जो हार्डनेस आ रही है वो Na2CO3 रिमूव करता है। तो milli equivalents of calcium plus two, milli equivalents of Mg plus two will be equivalent to milli equivalents of Na2CO3।
हाँ भाई, अब निकाल लेते हैं milli equivalents of calcium plus two. कैसे निकलेगा कैल्शियम प्लस टू का milli equivalents? Given mass normality into volume होता है, normality इंटू वॉल्यूम होता है, but 1 litre of pond water है जिसमें दोनों रखे हुए, तो दोनों रखे हुए तो 20 अपॉन कैल्शियम प्लस टू का molar mass is 40, so this is 40, 20 by 40, molar mass into N factor, तो कैल्शियम प्लस टू में एन फैक्टर कितना है 2 into 2 into volume, volume is 1 litre, तो इंटू 1 हो जाएगा, यहां पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा इंटू 1 करोगे तो, क्योंकि वॉल्यूम 1 लीटर है। Plus milli equivalents of Mg plus two, mass of Mg plus two कितना दिया हुआ है 12 mg upon upon milli equivalents of Mg plus two, 12 mg upon equivalent mass of Mg plus two. Equivalent mass कैसे निकलेगा? Molar mass, molar mass Mg का कितना होता है 24 इंटू एन फैक्टर, तो इंटू 2, क्योंकि Mg के ऊपर भी चार्ज कितना है प्लस टू का, प्लस टू का, तो Mg के ऊपर भी चार्ज कितना है प्लस टू का, तो जिसके ऊपर जितना चार्ज होता है उसका उतना ही एन फैक्टर होता है, तो this will become its N factor equal to milli equivalents of Na2CO3। तो milli equivalents of Na2CO3 will be equal to 2 normal into volume, तो 2 normality into volume, and volume will be in ml because आपने यहां मिलीग्राम इक्विवेलेंट मिलीग्राम रखा हुआ है तो वो ml में होगा, ठीक है। ग्राम में रख देते तो फिर ग्राम इक्विवेलेंट्स आ जाते, लेकिन यहां वॉल्यूम ml में रखना पड़ेगा, ठीक है। तो ये आपके मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स आ गए। अब क्या आ गया, ये पूरा कैंसिल 1, ये पूरा कैंसिल हो गया, this will become 1 plus ये पूरा cancel 1 is equal to 2 normality into V M L. तो कितना आ गया 2 plus two V M L equal to 1 M L. तो 1 एम एल चाहिए 1 लीटर के लिए वी एम एल, क्योंकि ये हो जाएगा 2 इक्वल टू 2 इंटू we, 2 से 2 कैंसिल, तो वी की वैल्यू कितनी आ गई in M L, that is equal to 1 M L. 1 M L volume आपको चाहिए Na2CO3 का। Na2CO3 का वॉल्यूम कितना चाहिए 1 ml। अब अगर Na2CO3 का वॉल्यूम 1 ml चाहिए तो ये 1 लीटर पॉन्ड वाटर के लिए चाहिए था। So you require 1 ml of Na2CO3 to soft 1 litre pond water, 1 litre of pond water. और अब हमारे पास कितना पॉन्ड वाटर है, 5000 लीटर है, 5000। तो 5000 लीटर के लिए कितना ml चाहिए होगा? Therefore to neutralize और to soft, not neutralise, to soft 5000 litre of pond water के लिए कितना चाहिए? 5000 litre of pond water we require, कितना वी रिक्वायर? एक लीटर को एक एमएल चाहिए तो 5000 लीटर को 5000 एमएल चाहिए, तो we require 5000 ml of Na2CO3 solution, Na2CO3 solution, और इसको आप कह सकते हो 5 लीटर भी, 5000 मिलीलीटर मतलब 5 लीटर भी, तो आपको 5 लीटर चाहिए। ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि लीटर में था ना आंसर हमारा, इसलिए मैंने 5000 ml को लीटर में कन्वर्ट करा, तो 5 लीटर ये हमारा बिल्कुल सही और सटीक आंसर है। So this is the correct answer, 5 litre. तो क्लियर हुआ? अगर आपको पानी की हार्डनेस हटानी है तो पहली बात तो याद करो, हमने टेंथ क्लास में पढ़ा था कि कैल्शियम कार्बोनेट्स और मैग्नीशियम कार्बोनेट्स पानी के अंदर प्रेजेंट रहते हैं जो उसको हार्ड करते हैं। तो ये क्लियर हो गया, कैल्शियम और मैग्नीशियम के आयंस होंगे जिससे पानी हार्ड होगा, जिसको सॉफ्ट करने के लिए सोडियम कार्बोनेट लगेगा। अब सोडियम कार्बोनेट के जितने मिली इक्विवेलेंट्स होंगे उतने कैल्शियम प्लस मैग्नीशियम के होने चाहिए। तो कैल्शियम के मिली इक्विवेलेंट्स हमने निकाल लिए, weight upon equivalent mass, equivalent mass कैसे निकाला, molar mass into n factor, into volume भी आना चाहिए, बट मैंने वॉल्यूम क्योंकि वन लीटर ही था तो इंटू वन करते फर्क नहीं पड़ता। सेम इसमें भी वही चीज अप्लाई करी, given mass upon equivalent mass, जो निकला molar mass into n factor करके, और इंटू वन, यहां पर भी इंटू वन है लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इक्वल टू इसके मिली इक्विवेलेंट्स कैसे निकाले, टू नॉर्मल, और इसका वॉल्यूम हमें निकालना था तो वीएमएल, तो ये कर लिया one plus one equal to two normal into V M L, two और टू कट गया, वी की वैल्यू आ गई वन एम एल, वॉल्यूम आ गया कितना वन एम एल। अब ये one M L N A two C O three का वॉल्यूम आ रहा है जो एक लीटर पॉन्ड वाटर को सॉफ्ट कर रहा है, और हमें एक लीटर को सॉफ्ट नहीं करना, हमें 5000 लीटर को सॉफ्ट करना है। तो एक लीटर में एक एम एल, तो 5000 लीटर में 5000 एम एल, 5000 एम एल मतलब 5 लीटर, 5 लीटर हमारा करेक्ट आंसर आ गया। Clear? So this is the last question, जो ट्वेंटिएथ क्वेश्चन पूरी तरीके से कंप्लीट हो गया हमारी normality की डीपीपी का। एक बार आप स्क्रीनशॉट ले लें, इसके बाद हम वीडियो कंक्लूड करेंगे। ओके, तो यहां पर पूरी डीपीपी सॉल्व हो गई है normality की, और यहां पर हमने 20वां क्वेश्चन भी देख लिया है। इसी तरीके से हम आगे भी हर टॉपिक की डीपीपी आपके लिए लाते रहेंगे, और ना सिर्फ डीपीपी बल्कि most important questions, previous year questions, ऐसे करते करते 500 प्लस क्वेश्चन हर एक चैप्टर से हम पूरे करने वाले हैं। साथ ही वन शॉट रिवीजन सीरीज आएगी, साथ ही आपके previous year question, practice question की सीरीज आएगी। इसके अलावा आपको लाइव डाउट क्लियरिंग सेशंस मिलेंगे जो एब्सोल्युटली सारी चीजें फ्री ऑफ कॉस्ट होंगी। जैसे डीपीपी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रही है, Solution फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहे हैं, कंसेप्ट फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहा है, वैसे सारी चीजें Magnet Brains पर आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराई जाएगी।
और इन केस अगर आप यूट्यूब में कोई चीजें मिस आउट कर रहे हो, कोई सेशन आप मिस कर गए हो या कोई सीक्वेंस नहीं मिल रहा है, तो सबसे अच्छा तरीका है magnet brains डॉट कॉम पर आकर विजिट करके सारी लेक्चर्स पूरे के पूरे प्लेलिस्ट को एक्सेस कर सकते हो। क्योंकि क्या होता है, जैसे यूट्यूब पर कभी आप कोई टॉपिक सर्च करते हो तो उस टॉपिक का वीडियो तो आपको मिल जाता है, लेकिन आपको यह नहीं पता रहता कि इस टॉपिक के आगे और पीछे कौन सा टॉपिक पढ़ना है। बोले तो इंटरकनेक्टेड टॉपिक्स, और केमिस्ट्री में ज्यादातर टॉपिक्स इंटरकनेक्टेड है, तो इंटरकनेक्टेड टॉपिक्स जब मिलते हैं तो एक सीक्वेंस बनता है, एक फ्लो बनता है। वो फ्लो बनाए रखने के लिए आप magnet brains डॉट कॉम पर आओ, क्योंकि यहां पर आपको पूरी की पूरी प्लेलिस्ट मिलती है जो टॉपिक वाइज सीक्वेंशियली अरेंज रहती है। इसमें करना क्या, आपको iit jee सेक्शन में जाना है, वहां पर आपको कोर्सेज मिलेंगे फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स के, उसमें आपको केमिस्ट्री पे जाना है मेरे कोर्स पर, वहां पर आपको सारा लिस्टिंग मिलेगा चैप्टर का, किस चैप्टर में कितने लेक्चर्स है और हर लेक्चर के आगे लेक्चर का ड्यूरेशन, कितने मिनट कितने आवर का लेक्चर है वो, सो that आप पूरी प्लानिंग कर सको कि ये ये चीजें आपको अभी पढ़नी है। तो ये पूरी प्लानिंग आप कर सकोगे उस हिसाब से। जैसे ही आप किसी लेक्चर पे क्लिक करोगे आपको एक बफर फ्री वीडियो मिलेगा, हाई क्वालिटी का जो स्ट्रीम होगा, यहां से आप पूरी पढ़ाई कर सकते हो। यहीं आपको डीपीपी भी डाउनलोड हो जाएगी, ये नीचे डाउनलोड वाला दिख रहा पीडीएफ, ये DPP sheets, previous year question की sheet, multiple choice important question की शीट, ये सब यहां पर मिलेगा आपको कंप्लीट और एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट। मतलब ऐसा नहीं है कि magnet brains डॉट कॉम वेबसाइट पर आना है तो कोई पैकेज बाय करना, कोई सब्सक्रिप्शन लेना है, कुछ कुछ भी नहीं बाय करना, कोई कोड नहीं लगाना, हंड्रेड परसेंट फ्री आपको मिल रहा है सारा का सारा कंटेंट। वीडियो तो फ्री ऑफ कॉस्ट मिल ही रहे हैं, आपको जो कंटेंट है वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जा रहा है। और magnet brains iit jee और NEET के चैनल पे ना सिर्फ iit jee बल्कि NEET की भी तैयारी आपको कराई जा रही है। NEET के लिए भी एक्सक्लूसिवली केमिस्ट्री, फिजिक्स और NEET बायोलॉजी के लेक्चर्स आपको मिल रहे हैं। तो जितने तुम्हारे फ्रेंड्स रिलेटिव्स हो भाई जो भटके हुए हो कि आ, कोई ऐसा चैनल मिल जाए जहां पर क्वालिटी कंटेंट हो, कोई ऐसा चैनल मिल जाए जहां रेगुलर वीडियोस हो, जहां NEET की आईआईटी की तैयारी हम कर सकें, कंसिस्टेंट वीडियोस मिलते रहें, तो उन सबके साथ आप इस चैनल को शेयर करें, चैनल का लिंक शेयर करें, खुद पहले सब्सक्राइब करें, फिर चैनल का लिंक आप उनके साथ शेयर करें। इसी तरीके से Magnet Brains को अपना प्यार और सपोर्ट देते रहें। Stay connected, stay educated, thank you.